ए टू जेड forex में कैसे ट्रेड करते हैं, कौन से अकाउंट में ट्रेड करते हैं, ये जो अकाउंट होता है forex का डीमैट अकाउंट, उसको हैंडल कैसे करते हैं, लॉट साइज क्या होता है, रिस्क मैनेज कैसे करते हैं, पिप्स क्या होते हैं, से लेके सबसे इंपॉर्टेंट एंट्री एग्जिट कहां बनाए, स्टॉप लॉस कहां डालें, स्ट्रेटजी क्या होती है, प्राइस एक्शन कैसे इस्तेमाल करते हैं। कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप आज के वीडियो को ध्यान से देखोगे तो मेक श्योर पूरे फोकस के साथ, पूरे इंटरेस्ट के साथ, एक बहुत लंबा वीडियो और बता रहा हूं, एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट था मेरे कोर्स का, तो मेरे स्टूडेंट्स बहुत हैप्पी थे इस वीडियो से, इस, इस क्लास से, तो अब मैं ये आपके लिए प्रोवाइड कर रहा हूं। तो I want you to enjoy this video. Video directly start करते हैं।
Now this class is all about forex trading. So what is forex trading? Forex trading is trading this market, okay? Trading this market जहां पे अलग-अलग Currency pairs हम ट्रेड करते हैं। मेजर Currency pairs यही है, euro USD, USD CAD, GBP USD, AUD CAD, USD JPY, ये, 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 ये। देखो यू, देखो ये oil, crude oil, crude oil और गोल्ड forex नहीं होता, वो कमोडिटी है। बट जितने forex ब्रोकर होते हैं वो हमको अलाउ करते हैं कि हम उनमें भी ट्रेड कर सकते हैं, तो उनको भी forex में बोलने लगे हम लोग कि forex वाला silver, forex silver, gold silver, crude oil forex, ऐसा बोलने लगे हम लोग, ठीक है, उस टाइप से बात करने लगे हम लोग, ठीक है। तो ऐसा, ऐसा बात है, ठीक है। So now we will talk about this, okay. आज की क्लास हमने forex पे रखी है, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा, देखो यार, सबसे पहला सवाल, क्या forex India में करना लीगल है कि इलीगल है, है ना? सबसे बड़ा सवाल, क्या forex trading India में लीगल है कि इलीगल है? इट इज, India में forex trading टोटली इलीगल है, okay, it's totally illegal, okay. Now how can we do it then? How can we do it then? Hmm, now you have to understand one example. Right now OctaFX अभी आईपीएल में ऐड दे दिया है, आईपीएल में दिल्ली, दिल्ली डेयरडेविल्स टीवी में शो आ रहा है, चल रहा है। India में एक दूसरा ब्रोकर exness बढ़िया से काम कर रहा है, चल रहा है। हम्म, ओके, देन इलीगल कैसे हुआ? देखो, मैं दुबई में रहता हूं, दुबई में एक forex कंपनी है, ठीक है, जो रियल forex कंपनी है, जिसके बैंक अकाउंट भी forex कंपनी बता के खोला गया है, जो ऑन पेपर भी forex कंपनी है। आप India में रहते हो, ठीक है, आप India में रहते हो, ठीक है। अब क्या होता है, आप इंडियन हो, आप जब इस forex कंपनी के साथ डील करते हो, इसको पैसे डिपॉजिट करते हो, एंड then ये forex कंपनी आपके साथ ट्रांजैक्शन करती है अगर ऑन अकाउंट, तो क्या ये इलीगल है? ये हंड्रेड परसेंट इलीगल है। मैंने अपने आईसीआईसीआई बैंक से सीएमएस प्राइम में पैसे डिपॉजिट किए, विड्रॉ भी नहीं, डिपॉजिट किए, प्रतीक ने भी किए, अमन ने भी किए, कई लोगों ने किए, मेरा अकाउंट बंद हो गया। मेरे को ईमेल आ गया, FEMA Act तुमने तोड़ा है, अकाउंट बंद कर रहे हैं। मैं सीधे पैसा अपना निकाला, इंडसइंड बैंक, एसबीआई, कोटक में डाला, मेरा इसी से बंद हो गया। क्योंकि क्या मैंने एक इलीगल काम किया? मैंने रियल forex कंपनी से डील कर लिया, यस और नो? मैं एक real forex, real on paper deal कर लिया। अब एक बात बताता हूं आपको, अब एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं मैं आप लोगों को। हाँ, अब जो कंपनी एक्सनेस और ऑक्टा एफएक्स जो भी है, एक्सनेस, हम लोग एक्सनेस यूज कर रहे हैं, ठीक है, हम लोग एक्सनेस यूज करेंगे, ओके, तो हम इस forex कंपनी के साथ ट्रेड करने वाले हैं। आप एज एन इंडियन इनके अकाउंट में पैसे डालते हो, फिर ये आपके अकाउंट में पैसे डालते हैं। डू यू थिंक उन्होंने India में जो भी बैंक अकाउंट यूज कर रहे हैं या जो भी कंपनी प्रोफाइल यूज कर रहे हैं, क्या वो forex क्लासिफिकेशन में रजिस्टर्ड है आपके हिसाब से? नो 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 नो। लोगों को समझ में नहीं, आप लोगों में से शायद कुछ लोगों को समझ में नहीं आया होगा, कुछ लोगों को समझ में नहीं आया होगा। रिसेंटली दुबई का एग्जांपल देता हूं, मैं ना स्पा कराने गया, मैं, मैं बॉडी मसाज कराने गया और स्पा शॉप गया मैं, और मैंने बोला मैं कार्ड से पे करूंगा, तो मैंने कार्ड दिया उसको। तो जब डेढ़ सौ दिरहम कटे मेरे कार्ड से, तो मेरे को पता है क्या आया, मेरा पैसा कहां कटा है, याकूत फिश कंपनी। मैं बोला क्या, उसमें लिखा था फिश कंपनी, मतलब, मतलब वो बाहर से स्पा है, बट जो कंपनी उसको रन कर रही है एज अ बैंक अकाउंट वो फिश कंपनी है। फिश कंपनी दुबई में रजिस्टर्ड है, इजीली कुछ टैक्सेस का फायदा होगा उनको, होगा, बट बाहर से क्या चला रहे हैं, spa, because they have more money in spa. आपको समझ में आया कि बेसिकली लीगैलिटी कहां से आती है? मेरा पैसा कौन लेके गया? स्पा की फिश कंपनी लेके गई, मेरा पैसा फिश कंपनी ऑन अकाउंट लेके गई। तो वैसे ही ये लोगों ने India में क्या कर रखा है, ये एक्सनेस ने या जितने भी forex ब्रोकर है, जब आप इनको पैसा भेजते हो या इनसे लेते हो, आपको लगता है आपको एक forex कंपनी से पैसा आ रहा है? नो, मे बी कुछ trading company, maybe mechanical company, whatever company, no one gives a anything, no one gives anything, चल रहा है। So first of all it is highly legal. अगर आप एक रियल forex कंपनी जैसे आईसी मार्केट हो गई ऑस्ट्रेलिया की या सीएमएस प्राइम हो गई दुबई की, आप इन कंपनी के साथ डील करके इंडियन अकाउंट में पैसा ले लिया, दे दिए, तो वो क्या है, इलीगल है। लेकिन जहां आप इनके साथ डील कर रहे हो, इन लोगों ने India में इतना अच्छा बिजनेस सोर्स लगा करके पॉलिटिकली ऐसा कर रखा है कि उनकी दूसरी रजिस्टर्ड कंपनी है and they are doing it. So now do you understand, in spite of being illegal ये लोग रन क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि वो ऑन पेपर कुछ भी इलीगल कर रहे हैं क्या? ऑन पेपर भले एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, मार्केटिंग कर रहे हैं, आपको क्या वो ऑन पेपर कुछ इलीगल कर रहे हैं? No, you can open a company कि भाई मैंने इनसे पैसा लिया, मैंने इसको सर्विस दी, कंसल्टेंसी, इसने मेरे से, इसने मेरे से एजुकेशन ले लिया। वो पेपर पे कुछ, India में तुम पेपर में कुछ भी दिखा सकते हो। India में तुम कंपनी बनाओ, नाम कुछ भी, भाई मैंने इससे पैसा लिया ऑन पेपर, मैंने इसका टैक्स वैक्स भर दिया, बस टैक्स भरो India में, आओ टैक्स भर दिया और मैंने दिखा दिया, मैंने सर्विस दे दी आपको। कौन सी सर्विस दे दी? एजुकेशन दे दिया मैंने आपको। ऐसा बोल के ऑन पेपर बच जाती है कंपनियां।
और आप भी बच जाते हो, क्योंकि आपको जो पैसा आया वो कौन सा पैसा, क्या है वो forex इनकम है? अब लोग बोलते हैं टैक्स में क्या दिखाएंगे, forex इनकम नहीं, तुम उसको अदर इनकम दिखाओगे। ट्यूशन पढ़ा के कमाया, या मैंने कोई, मैंने कोई वेबसाइट बना दी, मैंने कंसल्टेंसी दे दी, तो मेरे अकाउंट में पैसा आ गया, अदर इनकम दिखाते हैं। So getting clear in your mind now, in spite of being illegal, how this is legal, how they are doing it in India. आप लोगों को समझ में आ रहा है? पता, जिसको दुनियादारी है ना, जिसने लाइफ में दुनियादारी देखी वो मेरी बात समझ सकता होगा। जिसने लाइफ में थोड़ा बहुत भी बिजनेस किया है ना, अगर आप में से किसी ने, आप तुरंत मेरी बात समझ गए होगे India में कैसा क्या होता है कि ऑन पेपर, ऑन पेपर कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आईपीएल में ऐड दे रहे हैं, आईपीएल में ऐड दे रहे हैं भाई, आईपीएल में ऐड चल रहे हैं Delhi Daredevils, that's how. So सबसे पहली बात जो लोगों के मन में डर होता है, क्या मेरे को पुलिस पकड़ लेगी forex करूंगा तो? पुलिस की अगर तुम forex करोगे दुबई कंपनी के साथ, ऑस्ट्रेलियन कंपनी, जब तुम्हारा पैसा फॉरेन एक्सचेंज में जाएगा, जब आपका जो मनी है फॉरेन एक्सचेंज में जाएगा और वहां से India आएगा। अब आपको समझ में आया? हम्म? लेकिन आपका पैसा India ही इंडियन बैंक अकाउंट, अगर forex करना India में इलीगल है तो क्या India में forex कंपनी रजिस्टर हो सकती है जो forex करवाए? नहीं ना, नहीं ना, ऑब्वियस। अब तुम रूल बना रहे हो इलीगल है, तुम, तुम एमसीए को बोलोगे कि कर सकते हो भाई, खोल दो। तो जब तक आपका पैसा India के India में आ रहा है ना, India से India में, India के इंडियन अंदर घूम रहा है, क्या फॉरेन एक्सचेंज कनेक्ट हुआ? If every money is rotating inside India, क्या फॉरेन एक्सचेंज हुआ? फॉरेन एक्सचेंज तो हुआ ही नहीं। तो सबसे पहला सवाल जो हर इंसान के मन में होता है, जो मेरे मन में भी था, जो मैं नहीं समझ पा रहा था, इतना Google यूट्यूब करके, I hope मैं आपको समझा पाया कि भाई है तो इलीगल, बट ये लोग ऐसे मैनेज कर रहे हैं इंडियन कंपनीज में कि आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, उनको भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ऐसा, ठीक है, समझ में आ गया आप लोगों को? तो सबसे पहला सवाल तो भाई यही था कि होता क्या है। ठीक, अब मैं आपको बताता हूं। अब हम, अब हम आते हैं अगले सवाल पे, अब कि ये, कि ये होते क्या है, तो कौन से पेयर्स पे ट्रेड करते हैं। तो बेस्ट forex पेयर्स लिखोगे आप तो आपको आ जाएंगे सेवन, ये, ये टॉप टेन आ जाएंगे। इनको आप अपनी वॉच लिस्ट में डाल सकते हो। अब वॉच लिस्ट में डालने के बाद ये एकदम सेम बन जाते हैं आपके stockmarket में जो प्राइस एक्शन मैंने पढ़ाया आपको, एकदम सेम वो प्राइस एक्शन बन जाता है, इसमें सेम प्राइस एक्शन बन जाता है, ठीक है, है ना। बट कब तक ये चलेगा? चल रहा है, चलते देखो। अब एक बात, आदित्य चक्रवर्ती का क्वेश्चन भी अच्छा है, कब तक ये चलेगा? जब तक कि ये कंपनी कोई बड़ा फ्रॉड नहीं करती, राइट। तो मैं बता रहा हूं, ऑक्टा एफएक्स की मैंने फिर भी स्टोरी सुनी है मेरे पहचान वालों से कि दो हफ्ते पे आउट रोक दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। एक्सनेस का मैंने हमेशा पॉजिटिव रिव्यू सुना हुआ है, हमेशा पॉजिटिव, कि आज तक किसी का पे आउट रुका नहीं। तो money is safe in Exness, if you want you can trade in Exness. I won't take any anything about Octa FX, मैं नहीं बता सकता क्योंकि ऑक्टा एफएक्स में स्प्रेड भी बड़े हैं, मार्केटिंग करते हैं। तो Exness is a company जो बहुत इनफैक्ट हमारे स्टूडेंट्स ऑलरेडी कर रहे हैं एक्सनेस में ट्रेड और मेरे पहचान वाले भी कर रहे हैं ट्रेड। तो you can simply open your account and trade relax तरीके से, कोई प्रॉब्लम नहीं उसमें। अब क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम फोकस करें। अब देखो, अभी हमने डिस्कस किया forex कैसा करना, लीगल है इलीगल, ब्रोकर क्या। अब मैंने बता दिया जो बताना था, आपकी मर्जी, आपको करना है करेंगे, नहीं करना नहीं करेंगे, कोई प्रॉब्लम। आप अपनी मर्जी का ब्रोकर चूज करेंगे या जो मैंने आपको रिकमेंड किया उसको करेंगे, आपकी मर्जी है, ठीक है। अब हम forex की बात करें, सबसे पहले वॉच लिस्ट बनाएंगे, ठीक है। मैं दे दूंगा मेरी वॉच लिस्ट, कोई प्रॉब्लम नहीं, forex की forex वॉच लिस्ट दे दूंगा। इसमें मैंने अलग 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 पेयर ऐड कर रखे हैं। अभी कोई से भी पेयर खोलेंगे तो टेक्निकल्स पे आ जाएंगे। अब टेक्निकल्स पे इसके बाद आएंगे, लास्ट में टेक्निकल्स की बात करेंगे कि कैसे ये ट्रेड हम पकड़ सकते थे, कैसे हम क्या ट्रेड, तो टेक्निकल्स की बात में करेंगे। अब अकाउंट खुल गया, लेट्स से ब्रोकर अकाउंट खुल गया, ठीक है। अभी ब्रोकर अकाउंट खुलने के बाद अब मेरे को ट्रेड करना है, तो कैसे ट्रेड करते हैं हम लोग? जीरोधा में क्या होता है, हम जीरोधा kite dot Zerodha dot com खोल लेते हैं, है ना। अपस्टॉक्स में प्रो डॉट अपस्टॉक्स खोल लेते हैं, है ना। एंजल में एंजल ब्रोकिंग डॉट कॉम खोल लेते हैं, और सेम उनके काइट नाम का ऐप मिलता है, अपस्टॉक्स नाम का ऐप मिलता है, इसका ऐप मिलता है। ये मार्केट बहुत बड़ा है। वहां पे क्या होता है, वहां पे एक्सचेंज होता है, एनएससी, ओके, एनएससी होता है, और डीमैट अकाउंट कंपनीज होती हैं और ट्रेडर होता है, ठीक। यहां पे ऐसा नहीं होता, ठीक। यहां पे कैसा होता है, यहां पे जो ट्रेडिंग हो रही होती है ना, बहुत बड़े बड़े बैंक्स, बहुत बड़े बड़े बैंक्स के बीच में हो रही होती है, बहुत बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस के बीच में। इनसे डायरेक्टली कोई ब्रोकर डील नहीं कर सकता, तो इनके साथ डील करते हैं लिक्विडिटी प्रोवाइडर्स, उनको एलपी बोलते हैं। लिक्विडिटी प्रोवाइडर के साथ भी आसान नहीं डील करना, तो ब-, आप ट्रेडर ऐसा नहीं जा सकते लिक्विडिटी प्रोवाइडर के पास। इनसे कनेक्ट करती है forex कंपनियां, और ये रही forex कंपनी, और इनसे कनेक्ट करते हैं हम ट्रेडर्स। यहां पे ऐसा चलता है। और यह बैंक सिर्फ बैंक नहीं है, इंस्टीट्यूशंस भी हो सकते हैं, ठीक है, बड़ी बड़ी गवर्नमेंट, गवर्नमेंट गवर्नमेंट भी हो सकती है, आरबीआई भी हो सकता है India का, ये सब मिल करके चला रहे होते सारी चीजें। तो एज अ ट्रेडर आप forex कंपनी से डील करते हो, forex कंपनी आपका ऑर्डर लिक्विडिटी प्रोवाइडर को पंच करता है, वो आपका ऑर्डर रियल मार्केट में अप्लाई करता है। There is no one exchange, there is no one exchange, it's all connected through the network of, of internet, ठीक है। तो ऐसा आपका काम करता है। अब ब्रोकर जो होते हैं दो टाइप के, दो टाइप के ब्रोकर होते हैं। एक होते हैं फर्जी ब्रोकर, फर्जी क्या बोलूं यही चलता आ रहा है। एक होते हैं, एक होते हैं, ठीक है, ईसीएन ब्रोकर, ईसीएन बोलते हैं या एसटीपी भी बोलते हैं, दोनों, दोनों क्वालिटी, दो क्वालिटीज है, ठीक है। एसटीपी मतलब स्ट्रेट थ्रू प्रोसेसिंग, ईसीएन मतलब इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन नेटवर्क। ये तो बकवास नाम हुआ, मतलब बस इंटरनेट से काम करता है। ये देखो स्ट्रेट थ्रू प्रोसेसिंग, एक ब्रोकर होता है, ट्रेडर ने ऑर्डर दिया भाई यूरो यूएसडी बाय, तो स्ट्रेट थ्रू प्रोसेसिंग में क्या होता है, they straight through process it, उनको जो कमाना होता है स्प्रेड में कमाते हैं, सीधे भेज देते हैं एलपी के पास।
सीधे भेज दिए। अब आपने कमाया तो आपका पैसा वापस आ जाएगा, आपने लूज कर दिया तो आपका पैसा खत्म हो जाएगा। इससे इस कंपनी को कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक, इससे इस कंपनी को कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन एक ब्रोकर होता है जो ट्रेड ना, आपने बोला कि मैं यूरो यूएसडी भाई ट्रेडर हूँ, बाय करूँगा, आपने बोला बाय करूँगा, ये क्या बोलता है, ठीक है तू कर दे, मैं सेल कर दिया। ये कर सकता है, ये कर सकता है, ये ब्रोकर है आपका। तो अगर अब आप पैसा कमाए तो कौन आपको जेब से, अपनी जेब से भर रहा है? कंपनी। और आप अगर पैसा लूज कर दिए तो कौन कमा लिया? कंपनी। तो यहाँ पे किसको बेनिफिट है कि थोड़ा लोगों को जो शक होता है कि मेरा स्टॉप लॉस खा गए या मेरा जल्दी स्टॉप लॉस काट दिए या मेरा हैंग कर दिए, तो ऐसा क्या आपको लगता है ये इसके पीछे इस कंपनी का हाथ हो सकता है? क्या आपकी forex कंपनी चाहती है आप हारो कि जीतो? What does it want? Do you make money और you lose money? What exactly it want? तो जितनी भी नॉन ब्रांडेड कंपनियाँ हैं India में, ध्यान से सुनना मेरी बात, जितनी भी नॉन ब्रांडेड कंपनी है दिल्ली में, नेहरू प्लेस में, मुंबई में, गुजरात में, बैंगलोर में, चेन्नई में, जो आपके दोस्त बताते हैं, जिनका ऐसे ऐसी नाम होता है, नागपुर में, इधर उधर, अरे मैं कराता हूँ ना तेरे को forex, ऐसी बात करते हैं, they all are like this only, याद रखना। They might give you some extra service, they might give you some extra bonus, they might give you 500 extra dollars, because you know maximum public lose करती है। तो पहले तो देखो आप ऑलरेडी टफ है करना, ये करना ऑलरेडी टफ है, और ये करने के बाद ये कर, ये ऑलरेडी टफ है, उसमें ब्रोकर से प्रॉब्लम कौन झेलेगा? तो आपको क्या समझ में आता है, हमें कौन सा ब्रोकर लेना चाहिए? हमें हमेशा स्ट्रेट थ्रू प्रोसेसिंग ब्रोकर चाहिए जो डायरेक्टली प्रोसेस करे हमारे ऑर्डर। तो एक्सनेस इज एन एसटीपी, ठीक है, Exness is an XTP, OctaFX is also an STP, CMS Prime that I am using it is also an STP, ठीक है, या डब्बा ट्रेडिंग एग्जैक्टली वैसे ही होता है। तो लो ब्रोकर के बारे में समझ गए। अब भी मैंने क्या बोला, अब मान लो भाई आपने ब्रोकर खोल लिया, अभी आपने एक्सनेस में अकाउंट खोल लिया, अभी आपको एक्सनेस आईडी पासवर्ड मिल गया, क्या आप उस आईडी पासवर्ड से ट्रेड कर सकते हो? नोप नोप। बेसिकली देखो एक्सनेस ने तो दिया है, एक्सनेस ने तो दिया है ऑप्शन, कर सकते हो, बट दुनिया में ना एक ऐप बहुत फेमस है MT4 नाम का, मेटा ट्रेडर नाम का, MT4, और उन्हीं का एक और वर्जन है MT5, दोनों सेम चीज है, ठीक है। अब MT4 MT5 क्या होता है, मेटा ट्रेडर नाम की कंपनी है, मैं इस कंपनी के ऑफिस भी गया हूँ, मतलब मालूम है मेरे को कहाँ है, मैं इनसे मिला भी, उनके इनके इस कंपनी के जो मेन मेन लोग हैं, मैं इनसे पहचान है मेरी, मेरी बात होती है। दे तो मेटा ट्रेडर सबसे फेमस कंपनी है जो सबको प्रोवाइड करती है सर्विसेज, उनसे पैसा लेती है और सर्विस प्रोवाइड करती है। बेसिकली MT4 के थ्रू ऑर्डर जाता है एलपी के पास, ये forex कंपनी के बीच में देखो अब क्या हुआ, अभी तक कौन कौन था, डायरेक्टली एलपी था। अभी forex कंपनी का ऑर्डर जाता है MT4 के थ्रू, के टर्मिनल के थ्रू, ठीक है, ओके। अब MT4 कैसा है, मतलब ये एक ऐसा ऐप है, काइट नाम का ऐप। अब मान लो काइट जो ऐप है, अब जो जीरोधा का ऐप है, अब वो अपस्टॉक्स को भी सपोर्ट कर रहा है, एंजल को भी सपोर्ट कर रहा है, एचडीएफसी को भी सपोर्ट कर रहा है, खुद को तो सपोर्ट करता ही है। तो कैसा रहेगा, मतलब तुम कोई से भी डीमैट में अकाउंट हो, एक ऐप पे आके आईडी पासवर्ड डाल के ट्रेड कर सकते हो। So do you understand what is MT4 now? It is like a app जिसमें कोई भी ब्रोकर आकर के आईडी पासवर्ड डाल के आप फटाफट ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर सकते हो। ऑलराइट, समझ में आया आप लोगों को? ऑल इन वन डीमैट, तो ये होता है। ओके, तो this is called MetaTrader app. So this app supports everyone, ये सबको सपोर्ट करता है। तो अब यहां से हम एग्जीक्यूट करते हैं। ओके, अब हमें ना, अब हम मेटाट्रेडर 4 का ऐप देखें, अभी हम सीधे ऐप देखेंगे वो होता कैसे है, और फिर हमको समझना है लॉट साइज का मतलब क्या होता है और पिप्स का मतलब क्या होता है। लॉट साइज क्या होता है और पिप्स क्या होता है, हमें ये सीखना है, ठीक है। ओके, दिस ट्रेड ऑलरेडी, चलो सही है। लॉट साइज और पिप वो हम बाद में सीखेंगे, लॉट साइज पिप क्या होता है। तो मेरा मोबाइल ना आई थिंक कनेक्ट नहीं हो रहा है ऐसे, तो मैंने वीडियो ही बना लिया था, अच्छा किया मैंने वीडियो बना लिया। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो गाइस, सबसे पहले ना, सबसे पहले आपके सामने मैं ओपन करूंगा अपना मोबाइल और लिखूंगा MT4, MT लिखूंगा तो अपने मेटाट्रेडर खुल जाएगा। तो देखो दो ऐप है, मेटाट्रेडर 4 और 5, दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं। लाइक देखो Kite version number 1, Kite version number 2, क्या बहुत फर्क होगा क्या 1 और 2 में? नहीं, राइट। लोगों फिर भी टेंशन लेते भाई 5 क्यों यूज कर रहे हो, 4 क्यों यूज कर रहे हो, 5 क्यों नहीं कर रहे, नया है तो। अरे भाई काम तो वही करता है ना, कोई कमी थोड़ा ना है 4 में। कंपनी को प्रोडक्ट बना के बेचना है। अरे कुछ वक्त का फर्क नहीं होता। कंपनी को मैं मैं जानता हूं, कंपनी को कंपनी ट्राई करती है अब दो सॉफ्टवेयर बेचे। अभी तक महीने का अगर मिलियन डॉलर ले रही थी तो 1.5 मिलियन डॉलर का ऑफर देती है अब कि तुम ये भी दो, कि लोग ये भी चाह रहे हैं, और कुछ नहीं, इट्स अपसेलिंग, दैट्स इट। तो मैंने अब मेटाट्रेडर 4 खोला। अब देखो सबसे पहले खोला तो अभी ये आज का मेरा आज का दिखा रहा है स्टेटमेंट कि तीन हजार डॉलर प्रॉफिट हुआ है, ठीक है, वो अपन बाद में देखेंगे। ओके, सबसे पहले मैं आता हूं राइट बॉटम साइड पे, सेटिंग पे। अब सेटिंग में जितना भी कुछ दिख रहा है ना आपको, ये कुछ काम का नहीं है आपके। जो सबसे ऊपर anish singh thakur दिख रहा है वो, वो उस पर अगर मैं जब क्लिक करूंगा ना, उस पर क्लिक किया मैंने, जैसे क्लिक किया तो इतने टाइप के अकाउंट आ गए मेरे। एक मेरे पास डेमो अकाउंट और 4 रियल अकाउंट है मेरे पास, ठीक है। अब डेमो अकाउंट आप कितने भी खोल सकते हो, रियल अकाउंट भी आप कितने भी खोल सकते हो अलग अलग ब्रोकर में।
अलग अलग पर्पस के लिए खोल सकते हो, ठीक है। और तो आप यहाँ पे आकर के देख सकते हो कि क्या है, कौन सा अकाउंट क्या है। इसमें एट फोर्टी वन डॉलर्स है, वो मेरा एक अलग चीज के लिए अकाउंट खोला हुआ है। इसमें क्लिक करें हमने तो दिखा रहे इसमें भी पंद्रह हजार डॉलर है, ऐसे करके दिखा रहे, अलग अलग अकाउंट्स हैं दिखा रहा है, ठीक है। इसमें वन, वन लाख डॉलर है, वो डेमो अकाउंट है। तो आगे गए, ये क्या किया मैंने, जब भी आप ना देखो, जब भी आप ऊपर आपको प्लस साइन दिख रहा है टॉप राइट पे, टॉप राइट पे दिख रहा है, टॉप राइट पे प्लस साइन दिख रहा है ना, टॉप राइट पे, बस जब वो प्लस साइन को क्लिक करते हैं ना तो क्या होता है ना, ऐसे पूछता है अभी एग्जिस्टिंग अकाउंट में लॉगिन करना है कि डेमो अकाउंट खोलना चाहते हो। तो आप ऑब्वियसली डेमो तो डेमो चेक करो, डेमो अकाउंट रियल खोलोगे तो, तो रियल अकाउंट का आईडी पासवर्ड आपका ब्रोकर आपको ईमेल पे भेजता है, वो आईडी पासवर्ड को आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। रियल अकाउंट का आईडी पासवर्ड खोलोगे, आप जैसे क्लिक करोगे ना रियल अकाउंट पे, अब बोलेगा सर्वर क्या है, सर्वर क्या क्या पूछेगा। तो जब सर्वर पे आप आगे जाओगे, जैसे सर्वर पे लिखोगे आप, लेट्स से आप लिखते हो एक्सनेस, देखो इतने सारे सर्वर आ गए, एक्सनेस रियल ट्वेल्व टू थ्री, ऐसा डेमो भी मिलेंगे। तो आपको ईमेल पे बताएगा कि आपका सर्वर का नाम ये है, आईडी ये है, पासवर्ड ये है, ऐसे करके सिलेक्ट कर सकते हो आप अपना सर्वर। अब अपन सबसे पहले आएंगे अपनी वॉच लिस्ट पे, जो दिख रहा है आपको लेफ्ट, लेफ्ट बॉटम पे दिख रहा है, देखो दिख रहा है, ये क्या है, ये वॉच लिस्ट है यार। अभी इस वॉच लिस्ट में देखो अपनी मर्जी से आप प्लस करके कुछ भी ऐड कर सकते हो, कुछ भी रिमूव कर सकते हो। अभी यहाँ पे सिंपल और एडवांस दो ऑप्शन होते हैं। मैंने एडवांस पे क्लिक किया जैसे ही, अब मैं एडवांस पे क्लिक करूंगा अगर, तो ये क्या दिखा रहा है, अब बस बाय और सेल का वो दिखा रहा है कि वन वन, देखो वन वन थ्री सेवन और वन वन थ्री नाइन, दो पिप्स हो गए। पिप्स का मतलब क्या होता है ना, मैं बताऊंगा पिप्स का मतलब क्या होता है। यहाँ पे फाइव एट दो पिप्स का डिफरेंस है, दो पिप्स का डिफरेंस है, दो पिप्स का डिफरेंस, दो पिप्स तो इसमें एक पिप का डिफरेंस है इस वक्त, इसमें लिक्विडिटी अच्छी है इस वक्त, इसमें दो पिप्स का है। तो यूजुअली अच्छे पेयर्स में ना एक पिप दो पिप के ऊपर होता नहीं है, नॉन वॉल्यूम आवर में बढ़ जाता है डिफरेंस। तो हम बाय करते ही लॉस दिखाने लगता है अपन को, ऑप्शन में भी दिखाता है। एक बार आप खरीदते हो मार्केट ऑर्डर पे तो फिर तुरंत लॉस दिखाने लगता है, ये भी वही चीज है। तो ये दिखा रहा है स्प्रेड, इनको बोलते हैं बिड और आस्क का स्प्रेड, ऐसे दिखा रहा है। अब मैं आपको अगर ऑप्शन दिखाऊंगा वापस कि और ऑप्शंस क्या क्या अपने पास, लेट्स गो, आगे बढ़ने देते हैं। मैं इस वक्त पता नहीं क्या बोल रहा हूँ अभी। ओके, इस पे क्या किया मैंने, मैंने ऐड पे क्लिक किया, नया चीज ऐड करना है। तो जैसे forex पेयर, मैंने कोई घटिया सा forex पेयर ऐड कर रहा हूँ, जार जेपीवाई ऐड कर दिया, साउथ अफ्रीका जापानीज यानी वो ट्रेड नहीं करता है, एकदम इलिक्विड स्टॉक है देखो, तो उसमें दस पिप का डिफरेंस है, दिख रहा है आप लोगों को, अराउंड टेन पिप्स का डिफरेंस है। तो दैट्स नॉट गुड राइट। तो ऐसे पेयर ट्रेड नहीं करना, नॉन लिक्विड पेयर, उसको अपन तुरंत आएंगे एडिट करेंगे और रिमूव कर देंगे जार जेपीवाई का, सब फालतू पेयर चाहिए नहीं। और चलो देखते हैं, और जैसे forex थ्री में घुस गए, एनजीडी सीएचएफ उठा लिया हमने, आईएनआर पेयर तो मिलता ही नहीं है, सीएमएस में आईएनआर पेयर है ही नहीं, forex में मिल जाएगा, forex में शायद एक्सनेस में शायद मिल जाएगा, इसमें आईएनआर पेयर है ही नहीं। न्यूजीलैंड सीएचएफ देखो, इसमें तीन पिप का डिफरेंस है, दिख रहा है नीचे, आई होप दिखा होगा, दिख रहा है जीरो टू, अच्छा छह, देखो zero two zero five change हुआ अभी अभी।
तो ऐसे ना इलिक्विड पेयर्स होते हैं और लिक्विड पेयर्स होते हैं, तो जिनमें हैवी टर्नओवर होता है, Google करोगे मिल जाएंगे, बेस्ट टेन होते हैं, उसके ऊपर मत करो, ठीक है। तो, तो ऐसा करके मैंने दिखाया आपको वॉच लिस्ट क्या होती है, क्या बिड आस्क का क्या होता है। सिंपल सिंपल करके रखेंगे, मैं सिंपल कर दिया, खत्म बात, सिंपल कर दिया, ओके। अब मैं आपको उसके बगल में ना चार्ट दिखाऊंगा। अच्छा, आप यहाँ पे क्रिप्टो भी ऐड कर सकते हो, एक्सनेस में बहुत ज्यादा ऑप्शन है क्रिप्टो के, बेटर, उसमें लेवरेज भी ज्यादा दे रहा है, इसमें तो कोई लेवरेज नहीं है, फीस बहुत ज्यादा है सीएमएस प्राइम में, उसमें फिर भी कम है। अभी आप यहाँ पे ये भी ट्रेड कर सकते हो, यूरोप फिफ्टी, यूके हंड्रेड, नैस्डैक, यूएस थर्टी, थोड़ी फीस ज्यादा लगती है तो वो अपन को एक बार एक्सपेरिमेंट करके देखना पड़ेगा कितनी क्या लग रही, पॉइंट एकदम कम लॉट साइज पे। तो ये अपना स्पॉट इंडेक्सेस दिखा रहा है क्या क्या होते हैं दुनिया के, ठीक है, हम इनमें भी कर सकते हैं चाहे तो। मेटल्स भी हैं, ये यूके, ये ब्रेंट क्रूड मतलब यूके ऑयल, डब्ल्यूटीआई क्रूड मतलब कि यूएस ऑयल, एक ही चीज है, दोनों करोगे आप, ओवरऑल क्रूड का रेट सेम होता है, थोड़ा डिफरेंस होता है चाहे इंडियन हो बाहर हो, ओवरऑल सेम होता है। तो भाई देखो ये हो गया वॉच लिस्ट दिखाना आप लोग को। इसके आगे जब क्लिक करोगे ना तो सीधे आपको दिखाएगा चार्ट्स। अब आएंगे सीधे चार्ट्स, ठीक है, ओके। देखो मैं क्लिक किया, ट्रेड चार्ट डिटेल, चार्ट पे क्लिक किया। अब देखो ये कैसा चार्ट है, घटिया सा। अभी घटिया सा चार्ट है, बट क्या करें, इसी से इसी में मैनेज करना पड़ता है। चार्ट तो देखो हम ट्रेडिंग व्यू पे देखेंगे, वो तो मैं ट्रेडिंग व्यू पे देखूंगा, सिंपल सी बात है। इस पे क्यों ध्यान दूंगा मैं, ट्रेडिंग व्यू जब ट्रेडिंग व्यू है तो इस पे क्यों ध्यान दूंगा। तो मैं ट्रेड इसको क्यों यूज करना है, बस स्टॉप लॉस लगाने के लिए। अगर मेरे को ना देखो यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है ना, मैंने अभी बाइक, मैंने अभी अभी अच्छा ये इंडिकेटर की लिस्ट है, पहले देखो, देखो यहाँ पे इंडिकेटर लगाने की हमको कोई जरूरत नहीं है, लेकिन देखोगे नीचे तो आरएसआई और वॉल्यूम लगा हुआ है। तो ये कैसे, क्या ये ऊपर एफ लिखा है, एफ पे क्लिक किया तो ये खुलता है, देखो क्योंकि दिखा रहा है आरएसआई वॉल्यूम लगा हुआ है तो वो लगा हुआ है। अब मैं और ऐड करना चाहूं बॉलिंजर बैंड, लग गया बॉलिंजर बैंड, बट ये कचरा करके क्या करोगे, बॉलिंजर बैंड हम अपने ट्रेडिंग व्यू में नहीं लगाते, इस पे क्यों लगाएंगे। तो बस ये दिखा दिया इंडिकेटर कैसे होते हैं। अभी नेक्स्ट स्टेप है टाइम फ्रेम, एच, एच फोर मतलब आवर फोर, एम थर्टी मतलब कि थर्टी मिनट्स, एम फिफ्टीन मतलब पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट खोल के रख दिया मैंने। अब इसके बाद यहां पे अब ये जो दिखा रहे हैं नंबर्स आपके सामने, अच्छा ये देखो, अब ये एक ट्रेड लिया हुआ है मैंने जो लॉस में दिखा रहा है वन सेवेंटी थ्री डॉलर्स, अभी तक फाइव हंड्रेड डॉलर्स प्लस पे आ चुका है। ये उस वक्त ट्रेड लिया था, it's four ninety two dollars right now, plus four ninety two right now, और ये मेरा बहुत बड़ा टारगेट है, इसको छोड़ देते हैं। तो ये क्यों लॉस दिखा रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली आता है नीचे, बाय से नीचे है इस वक्त ये। तो अच्छा बाय, यहाँ पे बाय टू क्या लिखा है, वो क्या है दो लॉट, मैं बताऊंगा आपको, ठीक है, वो अभी हम अगले, अगले सेशन में करेंगे, मतलब आज ही करेंगे थोड़ी देर बाद, ठीक है, वेरी गुड। तो अब हमने क्या किया, मॉडिफाई पे क्लिक किया तो सीधे स्टॉप लॉस चेंज करते को, मॉडिफाई पे क्लिक किया तो क्या सीधे स्टॉप लॉस चेंज करने के लिए बता रहा है, स्टॉप लॉस और प्रॉफिट। ये बिड आस्क स्प्रेड है one zero nine point four three one, one zero nine point four one eight, ये डिफरेंस है, ठीक है।
अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, तो ओके, तो देखो भाई ये चार्ट सिर्फ एक काम आएगा। देखो स्टॉप लॉस लगाना है ना, ये इतना नीचे लगाना है स्टॉप लॉस आपको, ठीक है। हाँ पीसी वर्जन में दिखता है, बट यू टेल मी ना, पीसी वर्जन में तो अपस्टॉक्स में भी दिखता है ना, जीरोधा में भी दिखता है ना। देखते हो कि अपस्टॉक्स के अंदर आप देखते हो कि जीरोधा के अंदर देखते हो तो मुबारक हो, मैं तो नहीं देखता, मैं तो फिर भी ट्रेडिंग में यूज करता हूँ, right. So we don't need to know PC version में दिखता है कि नहीं दिखता है, we don't need to know. यहाँ पे सिर्फ एक ही काम है, जो काम क्या है भाई, आपका टारगेट, आपका स्टॉप लॉस, बस। क्योंकि उसमें नंबर थोड़ा दो चार सेंट, पांच दस सेंट ऊपर नीचे हो जाएगा, इसमें परफेक्ट रहेगा आपके लिए, है ना। उसमें भी बोलूंगा, इसमें भी मेरे साथ हुआ, मेरा स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, फिर भी हिट हो गया, फिर भी हिट हो गया। इसमें बिडास का नाटक रहता है, तो कभी भी यहां भी ना कंजूसी मत करना, मैं बोलता हूं कंजूसी मत करो स्टॉप लॉस लगाने में, यहां भी कंजूसी मत करना, यहां पे भी क्या करना, थोड़ा दो चार पिप ऊपर ही रखना, दो चार पिप नीचे रखना, क्योंकि बिड आस्क में ना दो, क्योंकि बिड आस्क में दो से तीन डॉलर का फर्क है, तो तीन डॉलर पहले कट जाएगा ट्रेड, तो हमेशा तीन पिप, डॉलर नहीं तीन पिप, पिप क्या होता है बताऊंगा, तीन पिप आगे ही रखना स्टॉप लॉस, जहां मन होगा वहां रखने का। अभी आगे बढ़ते हैं, अभी ये रहा अपना, अपना स्टॉप लॉस या टारगेट लगाने के लिए जो चीज होती है वो। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। अब, अब मैं आपको ना ऑर्डर लगा, अच्छा ये है, अच्छा ये दिख रहा है आप लोगों को राइट साइड में। अभी तक हमने देखो लेफ्ट बॉटम पे जाओगे तो क्या दिख रहा है आपको, वॉच लिस्ट दिख रही है, कोड्स दिख रहा है, हम वो समझ गए। देखो कोड्स दिख रहा है, चार्ट दिख रहा है, ट्रेड दिख रहा है। अब ये हिस्ट्री है, ये, ये एक दिन की हिस्ट्री है। ये जितने भी ट्रेड आप लोगों को दिख रहे हैं ना, ये मेरे आज के ट्रेड है। जैसे अगर आप ऊपर वाले ट्रेड देखोगे जीबीपी यूएसडी चार, जो मैंने जो चार देख रहे हैं टू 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 टू, वो एक पिरामिडिंग करके अपन उसको उस पर ऐड करते हैं। जब ट्रेड काम करने लगता है तो उसमें और क्वांटिटी ऐड करते हैं, बट जब काम करता है तो बढ़ाते हैं। तो देखो उसमें टारगेट हिट हो गया मेरा, तो उसमें सब में आपको दिख रहा होगा कि एक में फोर्टी पिप्स, ट्वेंटी फाइव पिप्स का टारगेट लिया हुआ है, और दो दिख रहा है आप यूएसडी ऑयल दिख रहा है आपको, ये क्रूड ऑयल का छोटे छोटे प्रॉफिट है, वो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हुआ है, वो चल रहा था, उसमें भी मेरे को one fifty, one fifty, one fifty आ रहा था, but because we need to keep holding our winners, we need to respect, so what we do, we let it. मैंने इसको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस किया, ये भी मेरे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस थे, तो अब तक ये थ्री वन सिक्स फोर दिखा रहा है कि आज का प्रॉफिट है। वीक कर दोगे तो वीक का दिखाएगा, मंथ तो मंथ, कस्टम टू कस्टम कर दोगे, आप देख सकते हो कितना आपने। अच्छा, नीचे दिख रहा है प्रॉफिट, क्रेडिट क्या होता है, ये क्रेडिट मतलब ब्रोकर आपको क्रेडिट देता है। ब्रोकर क्या होता है, ब्रोकर डिपॉजिट विड्रॉल। आज मैंने कुछ भी डिपॉजिट नहीं किया, आज मैंने कुछ भी विड्रॉ नहीं किया, आज मैंने कुछ भी क्रेडिट नहीं लिया। अभी क्रेडिट का मतलब क्या होता है, ये क्रेडिट कुछ ऐसा नहीं होता कि आपको मिलता है, ये आपका अगर ब्रोकर आपको देता है तो आपको मिलता है क्रेडिट, ठीक है। देखो, देखो ये जो ऑर्डर, अच्छा ये दो ऑर्डर क्या है जिनमें कुछ भी नहीं लिखा है, देखो ये दो, ये दो ऑर्डर्स क्या है जो कुछ भी नहीं दिख रहे हैं आप लोगों को यहाँ पे, ये है मेरे कैंसिल्ड ऑर्डर्स, ये मैंने लगाया था कि अगर ऐसा कुछ होता तो ये लिमिट ऑर्डर लगाए थे मैंने, जो मैंने कैंसिल कर दिए, लिखा हुआ है उनमें, ठीक है, कैंसिल्ड दिख रहा है आपको, कैंसिल्ड, कैंसिल्ड ऑर्डर्स है वो, ठीक है। चलो अब ये हो गया अपना कैंसिल्ड हो गया, ठीक है। अब ये हो गए हमारे, अब ये हमारे हो गए क्या सारे के सारे। अब देखो यहाँ पे आपको मैं ये सिखा रहा हूं, सबसे ऊपर दिख रहा है बैलेंस आपको पंद्रह हजार थ्री नाइन एट मेरा मेन बैलेंस है, ठीक है। थाउजेंड डॉलर मेरे को क्रेडिट मिला है, किससे? मेरे ब्रोकर से। क्यों? ऐसे ही उसने मेरे को क्रेडिट दे दिया, सब देते रहते हैं कुछ कुछ ऐसा वैसा, कुछ भी ऑफर ऑफर देते रहते हैं, तो वो क्रेडिट है। तो टोटल equity कितना हुआ? अगर आप इसको ऐड करोगे तो मैच नहीं कर रहा है, मैच नहीं करेगा, क्योंकि ये जो ओपन पोजीशन है ना, ये भी इसमें, क्योंकि लॉस था तो ये कम दिखा रहा है, अभी प्रॉफिट होगा तो मेरे को ज्यादा दिखा रहा होगा equity. equity मतलब ये आपका ओवरऑल सिचुएशन है। मार्जिन चार हजार, क्योंकि मैंने चार लॉट यूज किए टू टू फोर, तो चार हजार डॉलर का मार्जिन मैंने उठाया हुआ है, फिर भी मेरे पास फ्री मार्जिन बारह हजार डॉलर है। मतलब मैं चाहूं तो बारह लॉट और खरीद सकता हूं अभी, जबकि मेरे अकाउंट का लेवरेज मैंने वन इज टू हंड्रेड है। कई ब्रोकर में वन इज टू फाइव हंड्रेड मिलता है, but not at all used. कोई यूजफुल अमेरिका में पचास के ऊपर यूज नहीं करता कोई, पचास के ऊपर कोई यूज नहीं करता अमेरिका में, यूके में कोई मतलब नहीं है फिफ्टी से ऊपर यूज करने का। देखो मेरे, मेरे को भले हंड्रेड मिला हुआ है, फिर भी मैंने अभी कितना परसेंट लेवरेज यूज किया है मेरा, हाउ मैनी डू यू थिंक मैंने अपना फोर्टी, मैंने थर्टी परसेंट लेवरेज यूज किया, राइट, है ना, फोर्टी परसेंट नहीं थर्टी परसेंट लेवरेज यूज किया है। मतलब मैं वन इज टू थर्टी पे ट्रेड कर रहा हूं, ये मेरा ट्रेड वन इज टू थर्टी पे चल रहा है। तो गाइज बड़े लेवरेज के चक्कर में मत जाना कि मेरे को पांच सौ मिल जाएगा तो मैं जिंदगी में, वन इज टू थर्टी भी काफी है। देखो one is to fifty maximum, one is to hundred के ऊपर तो मिलेगा भी नहीं मेरे को। तो मेरा लेवरेज तो ये दिखा रहा है कि चार हजार मार्जिन यूज्ड है और बारह हजार फ्री पड़ा हुआ है। ये मार्जिन लेवल परसेंट वाइज चार सौ परसेंट मैंने यूज किया हुआ है, मतलब हजार डॉलर डाल के चार हजार डॉलर का काम लिया हुआ है, मतलब ऐसा बता रहा है वो फोर हंड्रेड परसेंट, क्योंकि चार मैंने लॉट यूज किए हुए हैं वो दिखा रहा है। वेल ये उतना डिटेल में समझना जरूरी नहीं है। और अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो this is my live position जो चल रही थी, ठीक है। अब मैं आप लोग को लाइव पोजीशन लेके दिखाता हूँ, ठीक है। अब मैं आपको लेके दिखा रहा हूँ लाइव पोजीशन कि कैसे लेते हैं। अब हम आ जाएंगे, क्योंकि यूएसडी जेपीवाई में को मैंने ट्रेड, बुलिश ट्रेड लिया हुआ है, मैंने ट्रेड पे क्लिक किया। अब देखो यार यहाँ पे ना जैसे हम आए ना तो टू था, मैं उसको डिलीट कर दिया, मैं उसको दिखाने के लिए आप लोगों को पॉइंट वन कर दिया, पॉइंट वन क्यों, कम लॉट्स, बताऊंगा लॉट साइज क्या होता है। अब सीधे मेरे को मार्केट दे रहा है sell by market, buy by market, मेरे को बाय करना था। अभी जो ट्रेड मैं आप लोगों को दिखाने के लिए था वो भी मेरे को अभी प्रॉफिट दे रहा होगा। Even this trade is in twelve dollars profit right now, twelve dollars profit. ये देखो, देख आ गया, मार्केट पे खरीदा आ गया।
मार्केट पे खरीदा, आ गया, ठीक है। अब दिखाता हूं आपको, जैसे हमने मार्केट पे बाय किया, आ गया। अब हाँ, यहाँ पे मैं ये बोल रहा हूं आपको, ठीक है, ये मैं क्या बोल रहा हूं मेरे को मालूम है, अब वो आएगा चीज तो सीधे दिखाता हूँ। Okay, you see this, now this trade, ये ट्रेड लेते ही दो डॉलर का लॉस क्यों दिखा रहा है, एक डॉलर का लॉस क्यों दिखा रहा है? Bid ask, bid ask spread के कारण वो दो डॉलर का लॉस दिखा रहा है, हम सबको दिख रहा है, ठीक है। अब इसके आगे जाते हैं, इसके आगे देखो, देखो दिखा रहा है। अब चाहे तो इस पे तुरंत हम मॉडिफाई करके सीधे यहाँ पे स्टॉप लॉस डाल सकते हैं और टारगेट भी डाल सकते हैं। टेक प्रॉफिट मतलब टारगेट, हम यहाँ पे स्टॉप लॉस और टारगेट दोनों डाल सकते हैं फटाफट, ठीक है। अभी इसके बाद, अभी इसके बाद देखो वापस से आ गए यहाँ पे, एक और ट्रेड ले रहा हूं मैं, अभी एक और ट्रेड लेना है मेरे को। अब देखो यार मार्केट एग्जीक्यूशन वाली बटन दिख रही है, मार्केट एग्जीक्यूशन जिसपे लिखा है यहाँ पे ऊपर में यूएसडी जेपीवाई के नीचे दिख रहा है, पॉइंट वन जीरो के ऊपर मार्केट एग्जीक्यूशन लिखा है, दिख रहा है। उस पर क्लिक करते मेरे को चार ऑप्शन दे रहा है, ध्यान से देखो, चार ऑप्शन दे रहा है, buy limit, buy stop, sell limit, sell stop. ये बहुत मजेदार चीज है। ये क्या चीज है, ये पता है क्या है? ये एक ऐसी चीज है, अगर मेरे को मान लो कोई स्टॉक है, ठीक है, कोई कुछ भी है, मेरे को मान लो मैं यहां पे हूं, मेरे को ब्रेकआउट पे यहां पे एंटर करना है, तो मैं कौन सा ऑर्डर डालूंगा? मैं डालूंगा buy stop, okay, buy stop, okay, buy stop. और मान लो मेरे को चाहिए कि मार्केट यहां पे पुल बैक आए और यहां पे बाय करना है, तो मैं क्या डालूंगा? बाय लिमिट, ओके। मतलब ये ऑप्शन है, stockmarket में शायद ये ऑप्शन नहीं है, क्योंकि जब आप बाय लिमिट नीचे डालने की कोशिश करते हो तो खरीदा जाता है, क्योंकि उतने पे तो कोई दे रहा है ना, उतने पे तो रेडी कोई देना। यहां पे चाहो तो एग्जैक्ट जब वो वापस पुल बैक आएगा तो उठाना है ना आपको, तो बाय लिमिट डालते हो। और आप बोलते हो यार ब्रेकआउट पे ही खरीदूंगा, तो बाय स्टॉप डालते हो, ठीक है। चलो अब मैं आपको वापस से उसी स्क्रीन पे ले जा लेता हूं, ठीक है। आपको स्क्रीन दिख रही होगी आई होप। आगे जाते हैं, देखो मैंने क्या किया, बाय लिमिट किया, यहां पे बाय स्टॉप पे क्लिक कर, अब चलो बाय स्टॉप पे क्लिक करूंगा, ठीक है। देखो अब वापस आ गया मैं चार्ट पे। अब मैं कहूं अगर ऊपर बाय करना है, नीचे बाय करना है तो लिमिट एसएलएम, हाँ एसएलएम डाल के होता है, राइट। ऊपर दिख रहा है आप लोगों को 109.572, 109.572 दिख रहा है आप लोगों को, जो तो वो ऊपर का प्राइस है 109.57, तो मैं क्या किया, नीचे का 10.36, तो, तो हम जाएंगे फटाफट आएंगे इस चीज पे, बाय स्टॉप पे क्लिक करूंगा पहले, बाय स्टॉप पे क्लिक किया, मैं भूल गया नंबर, तो वापस आया, देखा क्या नंबर था, 109.5657 ना, 109.57, यहां पे आया, प्राइस पे डाला 109.
फाइव फोर पे काम नहीं कर रहा है, सिक्स कर रहा है, फाइव सेवन के सिक्स कर दिया, ठीक है, डल गया। तो देखो दिख रहा है आपको एक पेंडिंग ऑर्डर दिख रहा है आप लोग, this is a pending order over here, आ गया पेंडिंग। अब आप इस पेंडिंग ऑर्डर में भी आप डेफिनेटली इसकी रिवीजन क्लास होगी यार, हर चीज की होती है, प्लीज यस होगी, ठीक है, आंसर ऑब्वियसली होगी यार, हर चीज की होती है, इसकी क्यों नहीं होगी, जानबूझ के नहीं करेंगे क्या, होगी होगी। अब नीचे वाला प्राइस है ना यहाँ पे, तो उसको बाय करना है, तो हम उसको बाय लिमिट करेंगे, बाय लिमिट करेंगे, देखेंगे 109.35 है, 109.35 है, कर दिया, लग गया भाई। देखो तो ऐसे करके ना मैंने आपको ऑर्डर लगाना सिखाया। तो जब आपको ब्रेकआउट्स पे बाय करना है, पुल बैक्स पे बाय करना है, तो आप ये वाले ऑर्डर यूज करते हो। आपको मार्केट पे बाय करना है तो, तो जब आप ना इस पे बाय करते हो ना लिमिट स्टॉप या लिमिट पे, तो आपको मालूम है स्प्रेड का डिफरेंस भी कम उतना ही लगता, थोड़ा कम लगता है। तो बस अब आप यहाँ पे आके स्टॉप लॉस टारगेट कुछ भी लगा सकते हैं, और ऐसा करके हमें इस पैनल को यूज करना सीखा हम लोगों ने, ठीक है। अब हमको सीखना है कि लॉट साइज क्या है, नीचे जो लॉट साइज नंबर है और पिप्स का मतलब क्या होता है, ये समझना है अपन लोगों को, ठीक है गाइस। तो बस सही है, ये ट्रेड, ये रहा ट्रेड जो लिया हुआ था। ये ट्रेड देखो अपन ऐसा करके कैंसिल कर रहे हैं कि डिलीट कर रहे हैं, डिलीट कर दिए, डिलीट कर रहे हैं, डिलीट कर दिए, ठीक, डिलीट कर दिए, बस ऐसा करके ये चार्ट है, ये चार्ट, ये चार्ट अब मैं वो बता रहा हूँ, रीजन बता रहा हूँ उस ट्रेड को क्यों लिया मैंने। तो गाइस थोड़ा पूरा तो नहीं सही, बट थोड़ा बहुत आइडिया आया वो ऐप कैसे काम करता है। Just now we understood how to use it. अब हम लोगों को ना सीखना है कि यार वहां तो मालूम है रुपीज में काम होता है, ये राइट साइड में। अब मैं आ जाता हूं यहां पे। अब यार यहां से यहां तक का जो डिफरेंस है, इस, इस जैसे मैंने इस ब्रेकडाउन पे बाय किया, यहां पे शॉर्ट किया, यहां तक आ गया, लेट से यहां तक आ गया, तो आप लोग को दिख रहा है माइनस नाइनटी सिक्स लिखा है यहाँ पे, वो क्या है, डॉलर्स है क्या आपके हिसाब से? नहीं, वो पिप्स है, P I P S, okay, P I P S, pips का फुल फॉर्म देख लो, percentage in point, percentage in point. तो जो Currency पेयर्स होते हैं ना गाइस, वो ऐसे होते हैं, यूरो वर्सेस यूएसडी, एक होती है बेस Currency जैसे यूरो और यूएसडी, तो लेफ्ट में क्या है यूरो, राइट में क्या है यूएसडी। तो इसमें मेन Currency कौन सी है, बेस Currency, यूरो बड़ा है, है ना। अगर मैं आपसे सवाल पूछूं कि जो बड़ा होता है तो, तो बड़ा है, तो यूरो और यूएसडी, हमको मालूम है यूरो लगभग सत्तर अस्सी नब्बे रुपए का आता है और डॉलर सत्तर रुपए का आता है। तो देखो रेशियो सही है one is to one one seven, क्योंकि जो भारी है, अगर, अगर मैं सीधे यूएसडी आईएनआर का बात करूं, अगर सीधे यूएसडी आईएनआर का बात करूं तो इसका वैल्यू कितना होगा, इधर देखो, देखो यूएसडी बड़ा है कि 74 दिखा रहा है कि एक डॉलर, जो बेस क्या है यूएसडी, यूएसडी बड़ा है, तो यूएसडी 74 जब तुम दोगे आईएनआर तो एक यूएसडी मिलेगा, जब 74 रुपी दोगे तो एक डॉलर मिलेगा। वैसे ही बोल रहा है जब तुम 1.17 यूएसडी दोगे 1.17 यूएसडी दोगे तो एक आईएनआर, तो एक यूरो मिलेगा। ये क्या बोल रहा है? 1 पॉइंट कैनेडियन डॉलर से बड़ा है यूएस डॉलर 1.2। जब 1.2 डॉलर दोगे कैनेडियन तो डॉलर मिलेगा एक, 1.2 कैनेडियन दोगे तो 0.9, क्योंकि यहाँ पे कौन सा बड़ा है, ऑस्ट्रेलियन की कैनेडियन? कैनेडियन बड़ा है, कैनेडियन महँगा है compare to Australian over here, ठीक है। जापानीज येन का क्या सीन है? जापानीज येन बहुत छोटा है, रुपी से भी छोटा है, तो दिख रहा है आपको सीधे 109 दिखा रहा है, सीधे 109 दिखा रहा है, ठीक है। ओके, सो यू अंडरस्टैंड, ये यूएसडी और ये सीएचएफ क्या फ्रैंक है, स्विस फ्रैंक। तो ये भी, ये कौन सा बड़ा है, फ्रैंक बड़ा है कि डॉलर बड़ा है? क्या देख के समझ में आ रहा है? फ्रैंक बड़ा है यार, स्विट्जरलैंड फ्रैंक की वैल्यू ज्यादा है यूएस डॉलर से, तो इसलिए वहाँ पे पॉइंट नाइन करके दिखा रहा है, ठीक है। तो I hope you understand this basic thing. Now let's go next. अब यार, अब ना आपको यहाँ पे क्या नंबर दिख रहा है, 1.1714 दिख रहा है, 1.1714, ओके। और उसके आगे क्या लिखा हुआ है, एक और फोर लगा हुआ है, है ना, है ना, सिक्स हो गया, जो, जो सिक्स हो गया अभी अभी, ठीक है। ये यूरो यूएसडी का है, ये यूरो यूएसडी का है, ठीक है, ओके। तो अब मैं इसको ना, अब देखो, अब आप लोगों को क्या है ना, आप लोगों को ना क्या करना है, पॉइंट के बाद जो चार डिजिट है ना उनको पकड़ना है, चार के आगे कभी जाना, इसको डिलीट मार देना है always, because that is so small. Like पैसे, पैसे की क्या पैसे गिनते हो, ट्रेड करते हो, जब equity ट्रेड करते हो तो पैसे की चिंता करते हो कि भाई पांच हजार रुपए और पांच हजार एक रुपए पैंतीस पैसे, हु केयर्स अबाउट पैंतीस पैसे, who no one cares about rupees as well. पांच हजार में हमको, हमको पांच हजार कमाया लगता है, पांच हजार एक रुपए थोड़ा ना ध्यान देते, अब पैंतीस पैसे तो इंपॉसिबल ध्यान। तो वैसे ना ये चार का आप इज्जत करते हो, पांच हो तो तुरंत डिलीट मार देते हो, भाई तू तो काम का ही नहीं है, ठीक है। तो हमेशा हम लोगों को जब भी स्टडी करना है, ठीक है, जब भी हम लोगों को स्टडी करना है, हम लोगों को इसे रिमूव करना है। किसको? आखिरी में कितने पॉइंट के बाद कितनी जीरो होनी चाहिए? चार, फोर, ओके गुड। नाउ जो डेसिमल के बाद वन टू थ्री, ये फोर्थ नंबर है ना, ये है भाई पिप की वैल्यू। अगर ये गिरता है वन थ्री होता है तो कितने पिप कम हुआ मार्केट? वन पिप डाउन हुआ। अगर ये फिफ्टीन होता है तो कितने पिप बढ़ा मार्केट? वन पिप बढ़ा। अगर ये वन सिक्स होता है तो कितने पिप बढ़ा मार्केट? दो पिप बढ़ा। अगर ये सीधे ट्वेंटी फोर हो जाता है तो ये कितने हो गया? अगर ये सीधे ट्वेंटी फोर हो गया ऐसे वन, अगर ये ऐसा हो गया सीधे तो दस पिप बढ़ गया।
वेरी गुड, वेरी गुड, चलो बहुत बहुत बढ़िया, ठीक है, आप लोग समझ गए। अब हम इसको लेते हैं, अब हम एग्जांपल पकड़ते हैं, लेट्स से, अ, अब हम एग्जांपल पकड़ते हैं जीबीपी यूएसडी का। ओके, जीबीपी यूएसडी का क्या चल रहा है अभी? 1.37391 लिखा हुआ है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, कौन सा चीज हटाएंगे? 1 हटाएंगे। तो कितने डिजिट हो गए? There are 4 digits over here now, you see there are 4 digits. So कौन सा वाला मिनिमम वैल्यू है पिप का? 1 पॉइंट के बाद 1 2 3 4, this is the minimum value. अगर ये 38 हो जाता तो कितना पिप गिर गया? ये एक पिप गिर गया। अगर ये 30, अगर ये 29 हो जाता तो कितने पिप गिर गया? ये 10 पिप गिर गया। अगर ये 42 हो जाता है तो कितने पिप बढ़ गया? ये 3 पिप बढ़ गया, है ना। बस एक्चुअली में ना इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं पिप पिप गिनने के लिए। आप ये स्केल पकड़ के खींचते हो ना नीचे, ये स्केल बताने लगता है 10 पिप, 5 पिप, 2 पिप, ये स्केल बता रहा है। फिर भी आपको नॉलेज होनी चाहिए करके मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ये स्केल बता रहा है, वैसे इतना टेंशन लेने की बात नहीं है, but still you understand this, right? आ गया समझ में आपको जीबीपी यूएसडी का। अब एक स्पेशल केस है जेपीवाई का, सिर्फ एक स्पेशल केस है जेपीवाई का, और वही आईएनआर में भी काम करेगा, लेकिन आईएनआर में ट्रेड करोगे नहीं आप, क्योंकि वॉल्यूम नहीं होता, नहीं होता। करना है तो जीरोधा में करना है यार, आईएनआर ट्रेड करना है ना तो trade in Zerodha, Upstox, Angel Broking. USD JPY, अब इसको, इसका थोड़ा अजीब सा नंबर है यार यहाँ पे, यूएसडी जेपीवाई का थोड़ा दुनिया से अलग चल रहा है ये, ये क्या चल रहा है दुनिया से अलग? इसका चल रहा है 109.605, ओके, ये चल रहा है। ओके, तो यहां पे क्या करना है, यहां पे सिर्फ इस केस में अपन को ये जो पॉइंट है ना, इसको यहां पे कंसिडर करना है। दिख रहा है आप लोगों को? अगर इस पॉइंट को मैं यहां कंसिडर कर लूंगा तो क्या मेरा 1.09609 हो जाएगा नंबर? सही है, ऐसा दिखेगा। दो शिफ्ट करना है इधर बस, सिर्फ इसमें टेंशन मत लो, बहुत सारे पेयर नहीं, सिर्फ एक पेयर है जहां पे ये करना है। तो सेम हो गई कहानी, सेम हो गई कहानी। 9 हटाना है क्या? क्योंकि 5 नहीं चाहिए, 4 चाहिए पॉइंट के बाद, तो, तो उसको हटा दो। तो इसमें पिप कैसे बढ़ेगा? जब ये 6-1 होगा तो कितने पिप बढ़ेगा? एक पिप। जब ये 6-2 होगा तो 2 पिप, ये 7-0 होगा तो 3 पिप। समझ में आ गया? तो कुल मिलाकर के अगर मैं आप लोगों को सीधे बोलता हूं कि यार छोड़ो, अगर ये सीधे 10 की 5 को हटा दो, अगर ये 109.70 हो गया तो कितने पिप बढ़ गया? 10 पिप्स बढ़ गया, 10 पिप्स बढ़ गया ना, 10 पिप्स। ये 60 है, 70 कर दिया मैंने, 61 नहीं किया मैंने, 70 कर दिया मैंने, तो 10 पिप्स बढ़ गया। तो यूएसडी जेपीवाई का समझ में आ गया आप लोगों को कैसे करते हैं कंसिडर, ठीक है। Currency पेयर्स हमको मालूम चल गए, ठीक है। अब लॉट साइज क्या होता है आप लोग देखें, वहां पे मेरे को हमेशा ऑप्शन दे रहा था 0.1 लॉट ट्रेड करने का, है ना, पॉइंट वन ट्रेड करने का, वन ट्रेड करने का, टेन ट्रेड करने का, टू ट्रेड करने का, एम टी फोर में याद है आप लोगों को? ये दिख रहा है आप लोगों को पॉइंट वन, यहां पे point one, point zero one, one. मैंने कितना लिया हुआ है ट्रेड, दिख रहा है आप लोगों को? मैंने टू लिया हुआ है, मतलब two, two, two mega lot लिए हुए हैं। इनका मतलब क्या होता है, हमको ये समझना है, इनका मतलब क्या होता है।
तो कॉन्ग्रेचुलेशन सारे विनर्स को जिन्होंने हमारा forex फंडिंग चैलेंज सेकंड बार हमने रन किया था, उसके विनर्स हैं। ये रही लिस्ट जिनको इतने इतने डॉलर का अकाउंट मिल चुका है, जो अपने ट्रेडिंग कर रहे हैं अपने हिसाब से। अगर आप भी चाहते हो इस तरीके की फंडिंग चैलेंज में वगैरह में पार्टिसिपेट करना, तो make sure you are using an Exness account through our link, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट वही है। और ऐसे बहुत सारे और बेनिफिट्स होंगे जो टाइम बाय टाइम मिलेंगे। वेल, अभी इन लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन, आप लोगों के लिए जल्दी बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आने वाली है, so stay connected.
Let us assume AUD CAD, ठीक है, AUDCAD, ठीक है, इसमें पॉइंट नाइन वन सिक्स टू है, ओके, तो इसमें पिप वैल्यू कौन सी होगी? टू, राइट? हमको वैसे यहां पे वन भी लिखा है उसके आगे, पर हमको पॉइंट के बाद इसी को पकड़ना है, ये वाले को। जब ये सिक्स थ्री होगा तो कितने पिप बढ़ गया? सिक्स थ्री हुआ तो एक पिप बढ़ गया, सेवन थ्री हुआ तो टेन पिप्स बढ़ गया, ठीक है। Now you guys understand, okay, now you guys understand it. अब आपको कम से कम पिप समझ में आने लग गया। अब हमको समझना है व्हाट इज लॉट साइज। अब हमको समझना है लॉट साइज क्या होता है। अब लॉट साइज क्या होता है? लॉट साइज का मतलब क्या होता है? लॉट साइज का मतलब होता है मल्टीपल लॉट साइज होते हैं, ठीक है। एक होता है लॉट साइज में क्या होता है, अगर मैं पॉइंट वन, अगर मैं पॉइंट वन लॉट साइज लेता हूं, ठीक है, या वन लॉट साइज लेता हूं या टेन लॉट साइज लेता हूं, तो फर्क क्या आएगा? जब कभी भी मैं पॉइंट वन लॉट साइज लूंगा, हर एक पिप पे मेरा एक डॉलर बढ़ेगा, ठीक है। जब भी मैं पूरा एक फुल लॉट ले लूंगा तो हर एक पिप पे मेरा दस डॉलर मूवमेंट आएगा। और दस लॉट मतलब कि इसके लिए तो भाई कम से कम पच्चीस पचास हजार डॉलर का अकाउंट चाहिए। दस लॉट साइज ट्रेड करने कम से कम पचास हजार डॉलर का अकाउंट चाहिए। इसमें एक पिप में सीधे कितना मूवमेंट आएगा? सौ डॉलर का मूवमेंट आएगा, ठीक है। तो आपको क्या समझ में आया कि पॉइंट वन स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड क्या हुआ? एक डॉलर बढ़ाना है तो क्या करेंगे, क्या करेंगे? पॉइंट वन, पॉइंट वन लॉट लेंगे तो हर दस, अगर मैंने पॉइंट वन लॉट लिया है, पच्चीस पिप का टारगेट है मेरा, तो कितना डॉलर कमाया मैं?
पच्चीस डॉलर कमाया, ठीक है। अगर मैं वही एक लॉट लिया मैंने, फुल वन लॉट लिया मैंने और मैंने दस पे बढ़ा दिया तो पच्चीस पे बढ़ा दिया तो कितना प्रॉफिट कमाया मैंने? ढाई सौ डॉलर। अगर मेरा दो लॉट था, अगर मेरा दो लॉट साइज था, ठीक है, अगर मेरा दो लॉट साइज था, मेरा पच्चीस पिप आ गया तो कितना हो गया मेरा प्रॉफिट? पांच सौ डॉलर हो गया, राइट। अभी मेरे को प्रॉफिट दिखा रहा है, अभी मेरे को दो लॉट पे टू फिफ्टी टू डॉलर, मेरे को two fifty, two fifty two dollar profit दिखा रहा है अभी मेरे को टू फिफ्टी डॉलर का प्रॉफिट। तो मतलब कितने पे बढ़ गया होगा अभी तक आपके हिसाब से? ट्वेल्व पॉइंट फाइव पिप्स, राइट। तो अभी तक जो मेरा प्रॉफिट दिखा रहा है मेरे को ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव पिप्स, सिर्फ ट्वेल्व पिप्स का टारगेट हिट हुआ अभी तक, सिर्फ ट्वेल्व पिप्स बढ़ा है अपने में। तो आपको क्या समझ में आ गया कि स्टैंडर्ड क्या है? This is the standard, point one, point one is the standard. आप अगर पॉइंट वन समझ गए तो आप सब कुछ समझ गए, है ना। पॉइंट वन में एक डॉलर, पॉइंट टू में दो डॉलर, पॉइंट फाइव में पांच डॉलर, पॉइंट नाइन में, पॉइंट नाइन में नौ डॉलर। तो अगर मैं वन पॉइंट फाइव लॉट लेके ट्रेड कर रहा हूं तो हर पिप पे मेरा कितना डॉलर बढ़ने वाला है? पंद्रह डॉलर बढ़ने वाला है, पंद्रह डॉलर बढ़ने वाला है, है ना। बस आपको अभी पिप को डॉलर में कन्वर्ट करना सीख गए आप, ठीक है। आप अभी पिप को डॉलर में कन्वर्ट करना सीख गए, पहला स्टेप, बहुत बढ़िया। अगर मान लो मैं, अगर मान लो मैं टू पॉइंट फाइव का लॉट साइज लेता हूं और मेरा पचास पिप का टारगेट हिट हो गया है, तो मैं कितने पैसे कमाऊंगा? तो अच्छा, एक पिप पे कितने कमाता? एक पिप पे कितने कमाता? पच्चीस डॉलर। तो ट्वेंटी फाइव इंटू फिफ्टी कितना हो गया? ट्वेल्व फिफ्टी डॉलर, ठीक है। चलो चलो, हम अभी ये भी सीख गए बेसिक बेसिक बात कि पिप से डॉलर में कन्वर्ट करना सीख गए, बहुत अच्छी बात है। अब हमें कितने लॉट साइज लेने हैं, इसका क्या आंसर है? तो अगर मेरा अकाउंट साइज हजार डॉलर का है, हम्म, तो अगर मैं, अगर मैं जो हम अपना basic risk management rule five percent का लगाते हैं, अगर मैं फाइव परसेंट रिस्क लेता हूं, ठीक है, इस तरीके से जाता हूं, तो देखो मैं आपको और आसान समझाता हूं। बेसिकली रिकमेंडेड होता है पॉइंट वन लॉट वन परसेंट रूल के हिसाब से, बट अगर आप पांच परसेंट तक का लॉस लेना चाहते हो, ओके है, तो आप पॉइंट वन फाइव तक जा सकते हो। बट यूजुअली रिकमेंडेड होता है बिगिनर्स को, हजार डॉलर का अकाउंट है तो पॉइंट वन लॉट के टू ट्रेड्स आप ले सकते हो अगर आप एकदम बिगिनर हो तो। अगर आप एक्सपीरियंस पर्सन हो और आपको मालूम है आप क्या कर रहे हो, आपका एक ट्रेड ऑलरेडी काम कर रहा है, आपने लिया हुआ है और आपको एक और अपॉर्चुनिटी मिलती है, तो मेरे हिसाब से मैक्सिमम आप दो और लगा लो। अगर मेरा दस हजार डॉलर का अकाउंट है तो मैं कितने लॉट ट्रेड करना चाहिए मेरे को ज्यादा से ज्यादा? टू। और अगर ये वाली पोजीशन ग्रीन में चल रही है, अगर ये पोजीशन प्रॉफिट में चल रही है तो क्या कर सकता हूं?
दो लॉट और ले सकता हूं, राइट? ओके ओके, अब हाँ ओके, अब अगर मेरा ये भी ग्रीन में चलने लगा तो क्या मैं और लॉट बढ़ा सकता हूं? चाहूं तो बढ़ा सकता हूं, चाहूं तो बढ़ा सकता हूं, बट बढ़ाने से ना अगर उल्टा पड़ गया, अगर उल्टा पड़ गया तो प्रॉब्लम, तो नहीं बढ़ाना चाहिए। As per risk management one should not go beyond this, and if you are going beyond this then you are risking too much. If you are going beyond this point four, देखो पॉइंट फाइव चलेगा, इसके ऊपर तो कभी नहीं जाना चाहिए किसी को भी, क्योंकि क्या है ना, कैन यू गो, क्या आपको इतना लेवरेज मिलता है कि आप सीधे हजार डॉलर के अकाउंट में तीन डॉलर, तीन लॉट मार दो? मिलता है, मिलता है। और ये जो छोटे मोटे ब्रोकर है ना India में, ये सब, वो तो बहुत ज्यादा लेवरेज देते हैं, बहुत ज्यादा लेवरेज देते हैं, ठीक है, ओके ओके। अब इन थ्योरी क्या होता है, एक जो स्टैंडर्ड लॉट होता है ना, वन लॉट, इसका मतलब पता है क्या होता है आप लोग को, कि आप हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स ट्रेड कर रहे हो, ठीक है, you are trading hundred thousand dollars, okay, hundred के, हंड्रेड के डॉलर्स आप, हंड्रेड के डॉलर्स आप यूज कर रहे हो, ठीक है। Yes, some people will give two thousand leverage, तो one is to two thousand भी है, तो don't use it, don't use that much. क्या समझ में आया? अगर आप हजार डॉलर का फंडिंग करते हो तो आप कितने लॉट ट्रेड करना चाहिए आप लोगों को? Point two, point one, maximum point two. And if this position is in green, if this position in green, you can take a new trade. But क्या आपको सेम ट्रेड में दूसरा ये करना चाहिए? नहीं, अगर कोई, क्योंकि अगर यही, अगर ये लॉस दे दिया तो बहुत गंदा लॉस हो जाएगा, राइट? तो सबसे पहले ये समझा रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से हमने कि इस पे पोजीशन नहीं बढ़ानी ठीक नहीं है, लेकिन ओके डन। नाउ अब यार देखो, मैं अगर ट्रेड कर रहा हूं, मान लो, मान लो मैं एक ट्रेड कर रहा हूं यूरो यूएसडी, मैं इस पे लॉन्ग हूं, मतलब मैं क्या चाह रहा हूं, यहां पे डॉलर बढ़ेगा कि गिरेगा आपके हिसाब से? मैं क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूं, डॉलर बढ़ना चाहिए कि गिरना चाहिए? गिरना चाहिए, है ना। उतने में मेरे को एक अपॉर्चुनिटी दिखती है, उतने में मेरे को अपॉर्चुनिटी यूएसडी कैड में, ठीक है, और मैं इसमें लॉन्ग ट्रेड ले रहा हूं, तो क्या मैं स्टुपिडिटी कर रहा हूं? कहीं ना कहीं मैं अपने एग्जिस्टिंग ट्रेड के अगेंस्ट में ट्रेड ले रहा हूं। तो आपको यह हमेशा ध्यान रखना पड़ेगा जब भी दूसरा पेयर ट्रेड कर रहे हो तो मतलब फॉर श्योर अगर ऐसा है तो अगर इसमें विन होता है तो क्या इसमें फॉर श्योर लूज होगा? हाई चांस है लूज होगा, भले ही वहां पे यूरो है, भले ही यहाँ पे कैड है। मैं मान, मानता हूं यूरो और कैड अलग अलग बिहेव करेगा, थोड़ा डिफरेंस आएगा, थोड़ा सा डिफरेंस आएगा, थोड़ा सा, लेकिन कहीं ना कहीं मैटर करता है डॉलर की स्ट्रेंथ पे। अगर आप इस पे लॉन्ग हो और इस पे शॉर्ट जा रहे हो तो आप अपने अगेंस्ट जा रहे हो, तो आपको ये देख के करना पड़ेगा, ये चीज हमेशा ध्यान रखनी पड़ेगी, ठीक। चलो बढ़िया, ओके। नाउ सी, अगर मैं यहाँ पे जीबीपी, जीबीपी यूएसडी, जीबीपी यूएसडी पे मैं शॉर्ट ट्रेड ले रहा हूं, ठीक है, तो मैं क्या चाहता हूं, पाउंड बढ़े कि गिरे? पाउंड गिरे, क्योंकि वो पहले है, शॉर्ट इसलिए तो ले रहा हूं, है ना। और जब पाउंड गिरे तो उसके अगेंस्ट क्या बढ़े? डॉलर बढ़े, है ना। तो वहीं पे अगला ट्रेड अगर मेरे को मिलता है यूएसडी, अगर मेरे को अगला ट्रेड मिलता है यहाँ पे यूएसडी जेपीवाई लॉन्ग, तो क्या माइट भी मैं सही एनालाइज कर रहा हूं दोनों में? यहां चाह रहा हूं डॉलर गिरे तो डॉलर, पाउंड गिरे तो डॉलर बढ़े, यहां तो डॉलर बढ़े तो सही लिया मैंने। तो चलो प्रैक्टिकल एग्जांपल देखते हैं। ये, ये क्या ऊपर जा रहा है? Is it going up? Is my, is, is this going up? Is USD JPY going up? मैंने लॉन्ग ट्रेड लिया है इस पे, मैंने इस पे लॉन्ग ट्रेड लिया है, मैंने इस पे लॉन्ग ट्रेड लिया है। तो क्या यहां पे जीबीपी यूएसडी नीचे जा रहा है? दिख रहा है आपको? दिख रहा है आप लोगों को, है ना? Make sense? This is going up because pairing में डॉलर स्ट्रांग हो रहा है। डॉलर स्ट्रांग होगा तो ये गिरेगा ना पाउंड। तो आपने मेरी Instagram स्टोरी देखी होगी, तो मैंने इसको शॉर्ट ही किया था आज, इसको मैंने शॉर्ट किया था, यस, और उसके बाद मैंने इसको बाय किया आज, उसके बाद ये ट्रेड लिया। तो कहीं ना कहीं मेरा फंडामेंटल एनालिसिस भी थोड़ा सा, फंडामेंटल तो नहीं बोलूंगा, ये कॉमन सेंस है, काम आ रहा है, थोड़ा समझ में आने लगा आप लोगों को ऐसा क्या हो रहा है यहाँ पे, राइट। तो हमको क्रॉस पेयर्स में ये ध्यान रखना है, correlation, this is called correlation in the stock, it's called correlation in the, in this, ठीक है। एक बार और समझने की कोशिश करते हैं। जैसे हम ले लेते हैं, let us take Australian USD, ठीक है, एयूडी यूएसडी। अभी यहां पे अगर मैं शॉर्ट ट्रेड लेता हूं तो मैं ऑस्ट्रेलियन डॉलर को स्ट्रॉन्ग देख रहा हूं कि वीक देख रहा हूं? वीक देख रहा हूं, है ना। अब उसी में मैं एयूडी यूएसडी और एयूडी कैड, और उसी में मैं बोल रहा हूं कि, कि यार ये ना, ये यार ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पे आ गया है। अगर मैं बोलता हूं वहां पे मैं वीक देख रहा हूं, उतने बोलता हूं भाई ये सपोर्ट है, सपोर्ट है, यहां पे भाई ऊपर जाएगा जाएगा, और मैं इसको बाय कर लेता हूं। तो मैं यहां पे डॉलर, ऑस्ट्रेलियन डॉलर को क्या देख रहा हूं? वीक, और यहां पे क्या देख रहा हूं? स्ट्रॉन्ग। तो क्या ये गलत डिसीजन है? मैं ट्रेंड के अगेंस्ट जा रहा हूं, क्योंकि मैं ट्रेंड के अगेंस्ट जा रहा हूं। तो this is very important for you to understand. When see, when this is, देखो डॉलर एयूडी गिर रहा है डॉलर के अगेंस्ट भी, एयूडी गिर रहा है कैनेडियन डॉलर के अगेंस्ट भी। तो आपको अब समझ में आया कोरिलेशन क्या है?
राइट? ऐसे आप कोरिलेट करते हैं थोड़ा बहुत कि दो पेयर्स में क्या कोरिलेशन है। आपको देखना है कि बेस Currency क्या है और उसके आपने जो एनालिसिस किया है उसके, अगर आप उसके अगेंस्ट जा रहे हो तो we can say you are going against the trend, आप ट्रेंड के अगेंस्ट जा रहे हो, right? Done everyone? Okay, या now this is one link that I will give you, livecharts.co.uk currency strength. इस पे रिफ्रेश मारो, आप यहाँ पे आओगे तो ये आपको ना जितने मेजर मेजर 10 पेयर्स हैं इन सबका ये प्रेजेंट टेंस का चीज बता रहा है। इस वक्त आपको डॉलर देख के क्या लग रहा है, इज इट स्ट्रॉन्ग और weak? Strong. And what about AUD and GBP? Very weak. सबसे वीक क्या है? AUD JPY, तो USD G है ना, तो USD GBP देखते हैं, GBP USD देखो, क्या ये वो गिर रहा है? गिर रहा है, गिर रहा है। और AUD USD देखते हैं, AUD USD देखते हैं, USD AUD USD, देखो AUD USD क्या वो भी गिर रहा है? गिर रहा है इस वक्त, है ना। अच्छा, अगर मैं USD को JPY के साथ कंपेयर करता हूं तो कौन सा स्ट्रॉन्ग है USD JPY में? USD स्ट्रॉन्ग है, इसीलिए मैंने, तो इसीलिए मैंने ये ट्रेड लिया हुआ है, इसीलिए मैंने लॉन्ग ट्रेड लिया हुआ है और वो काम भी कर रहा है, मेरा लॉन्ग ट्रेड दिख रहा है आप लोगों को। तो this is one only one kind of हल्का सा फंडामेंटल एनालिसिस करने के लिए। फंडामेंटली ये जो, ये जो स्ट्रेंथ मीटर है ये पूरे फंडामेंटल न्यूज ये वो सबको कोरिलेट करके बनाता है। तो right now what are the two most strong currencies, USD and CAD, है ना। तो USD CAD में क्या चल रहा होगा? तो USD CAD में क्या चल रहा होगा? USD CAD में साइडवेज चल रहा होगा, चल रहा है साइडवेज, तो साइडवेज चल रहा है, लेकिन उन दोनों में ज्यादा स्ट्रॉन्ग कौन सा है? USD थोड़ा सा ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, दिख रहा है आपको, हल्का सा दिख रहा है आपको, अपसाइड मूवमेंट दिख रहा है आपको एक फ्लैग एंड पोल की तरह। तो guys this is called currency strength meter, जिसके लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा आपको, या तो सिंपल livecharts.co.uk लिखोगे तो भी आपको मिल जाएगा। और ये अच्छा, क्या ये फ्यूचर बता रहा है, क्या ये पास्ट बता, क्या बता रहा है ये, ये क्या बता रहा है? रिफ्रेश करोगे तो हर थोड़ी देर में चेंज होता है। ये प्रेजेंट डेटा बता रहा है, राइट? हाँ, पास्ट टू प्रेजेंट क्या बता रहा है? पास्ट टू प्रेजेंट। क्या ये फ्यूचर बता रहा है? ये याद रखना, नहीं बता रहा है। लोग यही गलती करते हैं हमेशा, जब भी आप डेटा देखते हो, ओपन, ओपन इंटरेस्ट डेटा पढ़ते हो या कुछ भी रीड करते हो डेटा वगैरह, तो you think it is future, but is it future? It's not, it's not, it is the present tense. तो इसको ना एकदम डिपेंडेंट मत हो जाना इस चीज पे, क्योंकि ये कई बार चेंज हो जाता है। आपने देखा कि भाई ये स्ट्रांग है, ये वीक है, शॉर्ट कर देता हूं, पता चला कि USD GBP में ऑलरेडी, GBP USD में ऑलरेडी पूरा सपोर्ट लेवल आ चुका है कि इसमें अगर बड़े टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो ये ऑलरेडी एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर बनाने के पाथ पे आ चुका है कि यहां से इसमें मूवमेंट आ सकता है, right? Right, we can now go long. Done guys, क्या आपको ये समझ में आ गया?
ठीक, चलो good. Now will come to technicals. अब हम टेक्निकल्स पे आ रहे हैं कि टेक्निकल ट्रेडिंग कैसे करते हैं इसमें, how should we trade this and how should we trade this. Okay, तो I will share my trades only. मैं आपको रिसेंट के मेरे ट्रेड्स दिखाता हूं, ठीक है, जो मैंने लिए। अच्छा, अब एक चीज बता रहा हूं, अब गोल्ड में और क्रूड ऑयल में, गोल्ड में और क्रूड ऑयल में क्या होता है, गोल्ड का कोड क्या होता है, दिस इज गोल्ड कोड ना, X A U, X A U U S D gold है, okay, and X A G U S D silver है, this is silver, this is gold. अब जब गोल्ड ट्रेड करोगे ना, गोल्ड का लॉट साइज आप जो भी ट्रेड अभी मैंने आपको बताया, आपको उसका हाफ करना पड़ेगा गोल्ड ट्रेड करने के लिए। ओके, क्या बोला मैंने, आपको इसका हाफ करना पड़ेगा। गोल्ड का lot size is bigger than currency pairs. अगर एक हजार डॉलर के अकाउंट में मैक्सिमम पॉइंट फोर था तो यहां पे कितना जाना चाहिए अपन को, पॉइंट टू, याद रखना। सिल्वर में कितना जाना चाहिए अपन को, गोल्ड और सिल्वर में point two. Okay, this is the only thing that I can tell you for risk management. Gold is like Bank Nifty of forex, exactly. ये तुरंत बूम, क्योंकि इसमें इतनी लंबी लंबी विक्स बनती है, इतना तेज मूवमेंट आता है, अगर लॉट साइज बढ़ा रहेगा अकाउंट ब्लो हो जाएगा। गोल्ड बहुत बहुत ज्यादा, और कभी फंसना मत चक्कर में कि सिर्फ गोल्ड ही ट्रेड करूंगा, कि सिर्फ सिल्वर ट्रेड करूंगा, सिर्फ यूएसडी जेपीवाई ट्रेड करूंगा, बकवास। You trade where you get opportunities. Okay, now coming to this crude oil thing, US oil दिख रहा है आपको, यूएस ऑयल, अब ये यूएस ऑयल दिख रहा है आप लोगों को। अब ये जो यूएस ऑयल है, इसमें जब ट्रेड करोगे ना, इसमें ना आपको अगर मैंने पॉइंट फोर मैक्सिमम जा सकते थे ना, तो इसमें पॉइंट सिक्स जा सकते हो, वन पॉइंट फाइव मतलब इसमें मैं बोल रहा हूं बढ़ा सकते हो। इसमें एक लॉट साइज उतना बड़ा नहीं होता, दो लॉट साइज उतना बड़ा नहीं होता क्रूड ऑयल में। तो अगर आप पॉइंट फोर कर सकते थे Currency में, गोल्ड में पॉइंट टू, यहां कितना जा सकते हो, पॉइंट सिक्स जा सकते हो, पॉइंट सेवन जा सकते हो। क्रूड का लॉट छोटा होता है, बस इतना ही आपको सीखने की जरूरत है। About crude oil you can go more, because बहुत छोटा छोटा मतलब मूवमेंट आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्रूड पे आप, क्रूड का एक लॉट उतना बड़ा नहीं होता जितना बड़ा गोल्ड का एक लॉट होता है। मार्जिन भी कम यूज करेगा ये आपकी, ये आपकी मार्जिन भी कम लेगा, गोल्ड आपकी मार्जिन भी ज्यादा लेगा। मतलब ऑब्वियसली बात है, पैसा उसमें ज्यादा लगता है तो मूवमेंट भी ज्यादा आता है, इसमें पैसा कम यूज करता है एक लॉट साइज। तो दो ही चीज होती है भाई, ठीक है। तो पॉइंट जीरो वन, अगर देखो दीपेन वादी कह रहा है अगर हंड्रेड डॉलर मतलब छह सात हजार रुपए का अकाउंट वो यूज करेगा तो क्या लॉट साइज होना चाहिए दीपेन का, point zero one, point zero two, point zero four, right. अगर गोल्ड ट्रेड करे तो पॉइंट जीरो टू, Currency तो पॉइंट जीरो फोर, क्रूड ऑयल तो पॉइंट जीरो सिक्स, तो आप एक पॉइंट और बढ़, और बढ़ा दोगे तो पॉइंट इधर बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। उसको भी लॉट बोलते हैं, that is a mini lot, mini lot, standard lot, mega lot, ऐसा कुछ कुछ होता है। I don't care about the words, you know me, तो उसको छोड़ देते हैं। तो गाइस सबको समझ में आ गया, लॉट साइज बता दिया, ऑयल का भी कि थोड़ा बढ़ा के ले सकते हो, गोल्ड का सिल्वर का कम करके लेना है, और नॉर्मल पेयर का तो मैं बता दिया पॉइंट फोर है, ठीक।
अब आते हैं टेक्निकल एनालिसिस पे। Now we will learn technical. मैं दिखाऊंगा आपको एग्जैक्टली मैंने क्या क्या किया। तो देखो मैं आपको पहले बता दे रहा हूं क्या ट्रेड करेंगे हम लोग। We will always time frame के बारे में बाद में देखो, टाइम फ्रेम के बारे में बताता हूं आपको। सबसे पहले we will always try to trade retest, breakout and retest over here. Okay, we always in wonderful price action it happens over here, we always try to trade not this breakout but this breakout. Okay, we always try to take retest वाले, retest वाले बहुत सही होते हैं, ठीक है। We always try to follow the trend, we never try to go against the trend, we follow the trend, ठीक। Okay, now let us say अगर हम 4 आवर टाइम फ्रेम पे आते हैं, 4 आवर टाइम फ्रेम पे हमको दिखता है कि, कि एक डाउन ट्रेंड चल रहा है ऐसा, और अब 4 आवर टाइम फ्रेम पे आने के बाद ये ऊपर आने लग गया, ठीक है। तो 1 आवर टाइम फ्रेम पे मेरा ट्रेंड क्या हो जाएगा? अप की up, <laughs> up. 1 आवर टाइम फ्रेम पे मेरा ट्रेंड 1, और 1 आवर टाइम फ्रेम बहुत बड़ा होता है, तो मेरे को कौन सी एंट्री देखनी चाहिए यहां पे? 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे। क्या किया मैंने? मैंने 4 आवर पे स्ट्रक्चर बनाया। 4 आवर का जॉब है स्ट्रक्चर की इंफॉर्मेशन देना, ठीक। उससे मालूम चला कि अभी मूव कौन सा आने वाला है, मार्केट कैसे मूव करता है, क्या हम, हमने, हमने क्या सीखा आज तक, मार्केट कैसे मूव करता है, मार्केट क्या ऐसे मूव करता है, जिगजैग, ये मार्केट स्ट्रक्चर 1 क्या, और क्या ये मार्केट स्ट्रक्चर 2 है, consolidation and then movement, right. तो there only 2 market structures in the world, या तो जिगजैग या consolidation, movement and then consolidation, तीसरा नहीं होता। तो 4 आवर टाइम फ्रेम का क्या जॉब है? आइडेंटिफाई करना कि क्या हो रहा है। जब आपको ये आइडेंटिफाई होता है तो 1 आवर टाइम फ्रेम पे आके क्या देखना है आपको? ट्रेंड देखना है 1 आवर टाइम फ्रेम पे, ट्रेंड देखना है 1 आवर टाइम फ्रेम पे कि अभी का रीसेंट ट्रेंड क्या है। हाँ, चार घंटे 4 आवर पे क्या देखना है? Market structure and big levels, trend line, horizontal line. 1 hour पे क्या करना है? ट्रेंड। अभी हमको क्या ट्रेड मिल रहा है यहाँ पे, क्या ट्रेड मिल रहा है फिलहाल अपन को? तो एंट्री कौन से टाइम फ्रेम पे करूंगा? 15 मिनट, राइट। चलो, तो रिसेंट ट्रेड जो मैंने लिया है वही वही शो करता हूं आपको, ठीक है। जस्ट अभी जो मैंने ट्रेड लिया, अब वो देखते हैं इसको हमने ट्रेड क्यों लिया। ओके, आते हैं यूएसडी जेपीवाई, ये ट्रेड एक्टिव है मेरा इस वक्त, ठीक है, दिस इज एक्टिव। ओके, तो 4 घंटे का टाइम फ्रेम सब हटा देता हूं ना, सब हटा देता हूं। अब देखो टेक्निकल समझो, यहाँ पे कोई इंडिकेटर की जरूरत नहीं, कुछ डाइवर्जेंस नहीं, कुछ भी नहीं। मूविंग एवरेज यूज कर सकते हो, बट मैं सही बता रहा हूं, मैं तो मूविंग एवरेज भी नहीं देख रहा हूं, क्योंकि मेरे को इतना भरोसा है प्राइस एक्शन पे, मेरे को इतना भरोसा है मार्केट मूवमेंट पे, I don't care about all these things now. थोड़ा सा वॉल्यूम देख ले रहा हूं मैं, मैं बताऊंगा वॉल्यूम कहां देखा मैंने। तो चलो, तो सबसे पहले कौन सा टाइम फ्रेम देखना है? डेली टाइम फ्रेम देखना है कि 4 घंटे का देखना है?
चार घंटे का देखना है, डेली बहुत बड़ा हो जाएगा। अच्छा, डेली कैंडल की रिस्पेक्ट stockmarket में क्यों होती है? क्योंकि हर हर दिन मार्केट छह घंटा खुल के बंद होता है, है ना, बंद हो जाता है ना, तो वो मैटर करता है कि भाई आज बंद हो गया मार्केट। यहां ये कब बंद होता है? यहां ये कब बंद होता है? फ्राइडे नाइट को बंद होता है, है ना। थोड़े समय के लिए सब पेयर बंद होते हैं, रात को दो बजे, ढाई बजे, डेढ़ दो बजे, वो आपको उतना जानने की जरूरत नहीं है। तो इसमें ना चार घंटे का टाइम फ्रेम बहुत अच्छा है। तो फोर आवर का टाइम फ्रेम देख के क्या लग रहा है अपन को, ये क्या मूवमेंट दे रहा है? डाउन ट्रेंडिंग मूवमेंट दे रहा है, दे रहा था। लेकिन स्ट्रक्चर जब मैं देखा तो स्ट्रक्चर देख के क्या लगा मेरे को कि it could give us a, it could give us what, inverted head and shoulder दे सकता है ये? क्या ये इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर दे सकता है? दे सकता है। लेकिन ट्रेंड तो डाउन है चार घंटे पे, तो क्या मेरे को ट्रेंड देखना था चार घंटे पे? नहीं, मेरे को लेवल स्ट्रक्चर समझना था। The structure here states it is kind of a inverted head and shoulder. अब मैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे आया, अब एक घंटे के टाइम फ्रेम पे आया तो क्या ब्रेकआउट दिख रहा है आप लोग को? ये वाला क्या ब्रेकआउट है स्ट्रॉन्ग। यहीं पे अगर मैं वॉल्यूम खोल दूं तो वॉल्यूम देखो, क्या इसमें एक्सट्रीम हाई वॉल्यूम दिख रहा है आप लोगों को? क्या जेन्युइन ब्रेकआउट है? और क्या ये नए ट्रेंड की शुरुआत है? क्या ये नए ट्रेंड की शुरुआत है? राइट। तो यहां पे मैंने अपनी कौन से टाइम फ्रेम पे एंटर करूंगा? पंद्रह मिनट पे। तो क्या ये इसके बाद ये कैंडल पे मैं एंट्री कर सकता हूं, इस कैंडल पे, या फिर इस कैंडल पे भी कर सकता हूं, रिटेस्ट भी हो गया, राइट। वैसे तो मैंने इसी कैंडल पे एंट्री कर ली थी, इस ब्रेकआउट पे एंट्री कर ली थी, ठीक है। तो अब मेरा स्टॉप लॉस कितना जाएगा यहां पे? स्टॉप लॉस कितना जाएगा? Should I make my stop loss इस पॉइंट के नीचे, या should I put my stop loss इसके नीचे, या should I take keep my stop loss इसके नीचे? This is A, this is B and this is C. Which is going to be my stop loss? A, B और C? आप देखो C तो क्योंकि अब ट्रेड चालू हो चुका है तो अब तो C पे शिफ्ट कर देना चाहिए ना। बट जब ट्रेड चालू नहीं हुआ था तो क्या मेरे को A पे स्टॉप लॉस लेना चाहिए था? क्योंकि B पे ले रहा हूं, देखो यार अगर B पे ले रहा हूं स्टॉप लॉस अगर, तो इतना सा कितने पिप्स है? छह पिप के लिए। क्या मैं सात पिप के लिए कंजूसी करनी चाहिए मेरे को सेवन पिप्स के लिए?
नो, राइट राइट। क्योंकि ये टाइम फ्रेम, क्योंकि ये हम लोग कौन से टाइम फ्रेम पे ट्रेड देख रहे हैं, कौन से टाइम फ्रेम पे ट्रेड देख रहे हैं, लगभग लगभग वन आवर पे देखा, वन आवर के ट्रेंड को पकड़ रहे हैं, पंद्रह मिनट पे एंट्री कर रहे हैं, चलो सही है। तो our trade should be, we should put stop loss like this much is our stop loss, ठीक। तो अगर ये हमारा स्टॉप लॉस है तो टारगेट हमारा कितना होना चाहिए, one is to one point five minimum होना चाहिए, राइट राइट, वन इज टू टू होना चाहिए। बेसिकली टारगेट क्या मैं वन आवर टाइम फ्रेम पे आके चेक करूं कितना बना सकता हूं टारगेट, या फोर आवर पे चेक करूं टारगेट कितना जा सकता है मेरा ट्रेड का, वेयर इज द कंसोलिडेट, कहां पे ये रुक सकता है आकर के। What do you think is it's going to stop? Do you think this, this level it will going to, it might face some resistance and then this level, right? This is called, so this is my, अब मैं वापस आकर के अगर देखूंगा तो ये रहेगा यार मेरा, मेरे दो टारगेट्स के मैंने यहां पे एंट्री ली है, ये मेरा स्टॉप लॉस है, ये मेरा टारगेट है। ओके, आगे वन इज टू वन हो रहा है, कम से कम वन इज टू वन जा रहा है, बिल्कुल ले सकते, कोई बड़ी बात नहीं है। और अभी फिलहाल अब मेरा, अब मेरा स्टॉप लॉस मेरे को कहां शिफ्ट कर देना चाहिए, अब मेरा क्या कर देना चाहिए, सी पे कर देना चाहिए मेरे को मेरा स्टॉप लॉस, ठीक। तो अभी ये वन इज टू फाइव का ट्रेड बन रहा है फिलहाल के लिए, बट मेरे को I should try to keep trailing, I should try to keep trail, I should try to move this, अपना स्टॉप लॉस चेंज करते करते मेरे को करते जाना चाहिए। यहां दिखता है, देखो यहां दिखता है, दिख रहा है इलेवन आपको, ये दिख रहा है इलेवन, ये वन इज टू इलेवन हो गया, ये दिख रहा है आपको वन इज टू फाइव हो गया, दिख रहा है आप लोगों को यहाँ पे वन इज टू फाइव। ये जो फाइव है ना वो वन को नहीं बता रहा है, ये one is to three point seven five है, ये वन नहीं बता रहा है, ये अदर बता रहा है। तो one is to two, one is to one यहां पे दिखता है, जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिख रहा है आपको, या okay. So do you understand the technical? तो दिस वाज वन ट्रेड। अब इस, इस अब क्रूड ऑयल के ट्रेड पे आते हैं। अभी क्रूड ऑयल के ट्रेड पे आते हैं तो मैं सब कुछ रिमूव कर देता हूं, यहां से रिमूव कर दिया मैंने। सबसे पहले कौन सा टाइम फ्रेम देखना चाहिए? अच्छा, अक्षय सातपुते का सवाल है, क्या हम पंद्रह मिनट की स्ट्रेटेजी यूज कर सकते हैं? Should we use? What do you think? Should we use? See, it depends on you, right? कहीं ना कहीं ये तो आप पे डिपेंड करता है ना, ये तो आप पे डिपेंड करता है ना, आप पे डिपेंड करता है ना। हाँ, मैं क्या बोल रहा हूं आप लोगों को, मैं क्या बोल रहा हूं आप लोगों को, क्या यूज करो, फोर आवर टाइम फ्रेम खोलो, स्ट्रक्चर देखो, वन आवर टाइम फ्रेम आओ, ट्रेंड देखो, पंद्रह मिनट पे कुछ प्राइस एक्शन देखो और एंट्री ले लो। तो मैंने ये सजेस्ट किया है। तो मेरा रिकमेंडेशन क्या है? मेरा रिकमेंडेशन है प्राइस एक्शन। अब इसको छोड़ के क्या और तरीके हैं forex ट्रेड करने के? टेन थाउजेंड तरीके हैं यार ट्रेड करने के, ये तो आपको मैनेज करना चाहिए ना, ये आप पर्सनल डिसीजन है। बट मैं क्या बोला आपको, ठीक है, अब मैं आपको ना ये फोर आवर टाइम फ्रेम पे, अब मैं आपको फोर आवर टाइम फ्रेम पे लाया, ठीक है।
अभी फोर आवर टाइम फ्रेम पे ना मैंने ये दो ट्रेंड लाइन ऐसे इस ट्रेंड लाइन को ऐसे कनेक्ट किया, ऐसे इसको कनेक्ट करके रखा था ऐसा मैंने, ठीक है, ऐसा किया मैंने। और मैंने प्लान किया था पिछले संडे कि अगर ये इसको तोड़ेगा ना तो मैं शॉर्ट करूंगा, बट ये इसको नहीं तोड़ा तो मैंने क्रूड में ट्रेड नहीं लिया। आप जाके देखो जो पहला forex market analysis का वीडियो था ना, पहला या दूसरा forex, उसमें मैंने बोला था क्रूड शॉर्ट करूंगा, बट उसमें मेरे को ट्रेड आया क्या? नहीं आया, तो मैंने ध्यान ही नहीं दिया क्रूड पे। वो अचानक से वापस आ गया ट्रेंड लाइन के अंदर, तो क्या ट्रेंड लाइन की रिस्पेक्ट बढ़ गई कि गिर गई? यहां पे बढ़ गई। और जब वो इस वापस इस सिचुएशन पे आया तो मैं क्या अपॉर्चुनिटी देखूंगा यहां पे, बाय का कि शॉर्ट का? यहां पे तो मैं कौन से टाइम फ्रेम पे आऊंगा? वन आवर टाइम फ्रेम पे आऊंगा। आ गया वन आवर टाइम फ्रेम पे, इसने रिजेक्शन लिया। अभी रिजेक्शन लेने के बाद, अभी रिजेक्शन लेने के बाद इसमें यहां पे अब मैं इसी एरिया को पंद्रह के टाइम फ्रेम में कन्वर्ट कर देता हूं, ठीक है, आ गया, ये देखो। तो अब यहां पे आपके हिसाब से क्या यहां पे एक, एक मिनट ना और जूम इन करता हूं, क्या यहां पे एक सेल एंट्री मिलती है हम लोगों को? यहां, यहां पे सेल एंट्री मिलती है, यहां कहीं पे या यहां कहीं पे, दोनों में शॉर्ट मिल रहा है, मिलता है। स्टॉप लॉस कहां जाएगा? इसके ऊपर जाएगा, राइट, इसके ऊपर जाएगा। तो यहां पे मैंने स्टॉप लॉस डाला, ये ट्रेड लिया और ये ट्रेड कंटिन्यू किया मैंने, ये कंटिन्यू यहां तक आके प्रॉफिट दिया, मैंने इसमें प्रॉफिट बुक कर लिया, मैंने इसमें प्रॉफिट बुक किया, मैंने फिर से एंट्री की है, मैंने प्रॉफिट बुक करके फिर से इसमें एंट्री की यहां कहीं पे, और ये देखो ये कैसा, किस तरीके का मूवमेंट, मूवमेंट दिया यहाँ पे, देख रहे हैं आप लोगों को। और, और ये तो दो सौ, ये तो दो तीन दिन पुराने ट्रेड्स हो गए मेरे। रिसेंट का ट्रेड मैं आपको बता रहा हूँ, रिसेंट का ट्रेड मैं आपको बता रहा हूँ। रिसेंट ट्रेड क्या लिया मैंने, मैंने रिसेंटली यहां पे शॉर्ट किया था, मैंने रिसेंटली इस पे शॉर्ट किया। ये कल का ट्रेड है, ये कल का दिनों ये सिक्सटीन अगस्त कब की डेट है, कल की डेट है ना, हाँ कल की बात है। कल मैंने इसको यहाँ पे शॉर्ट किया और मेरा स्टॉप लॉस मैंने यहाँ पे मेंटेन किया, ये यहां तक आ गया, मैं प्रॉफिट बुक नहीं कर पाया, मैं प्रॉफिट बुक नहीं कर पाया। ये ट्रेड चल रहा था, ठीक है, ये ट्रेड चल रहा था, चल रहा था। आज जब ये यहां आया वापस से, ठीक है, यहां नहीं, यहां, यहां पे मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस सेट कराया मैंने फिर से, मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं है, मैं, मैं आपको बता रहा हूँ, जो ये इतना सारा डेटा आ गया ना मेरे सामने, यहां पे ये इतना प्रॉफिट दिखाया मेरे को, और जब ये वापस आने लग गया, यहां कहीं पे मैंने मेरा ट्रेड कट कर दिया था, यहां कहीं पे मैंने ट्रेड कट कर दिया था। आज, आज फिर से, आज फिर से हमने यहां पे मैंने इसको फिर से यहां पे एक शॉर्ट किया। देखो मैं सिर्फ शॉर्ट ट्रेड्स क्यों ले रहा हूं, क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम से क्या कंफर्मेशन मिला हुआ है मेरे को, मेरा ट्रेंड डाउन है, राइट। तो मैंने इस ट्रेंड लाइन को भी ड्रॉ किया, ये इस ट्रेंड लाइन को भी फॉलो कर रहा था, ठीक है, दिख रहा है आप लोग को। अभी ऊपर एक ट्रेंड लाइन है ही है, जब ये इस ट्रेंड लाइन को फॉलो किया ना, यहाँ पे मैंने यार यहाँ कहीं पे शॉर्ट किया, ठीक, मैंने Instagram पे ये भी डाला कि अब आप क्या करेंगे, बाय के शॉर्ट, मैंने ऐसा डाला Instagram पे आज, अब आप बाय करेंगे शॉर्ट करेंगे। मैं ऑलरेडी, मैं ऑलरेडी यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन पे था, मेरे को फिर प्रॉफिट दिखाया, इस ग्रीन कैंडल पे मैंने स्टॉप लॉस ले लिया मेरा, तो मेरे को एटी एटी डॉलर का प्रॉफिट हुआ। इसमें बेस्ट तरीका यही है, forex में इतना ज्यादा मूवमेंट है, आप अपने स्टॉप लॉस ले लो, ज्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। आपको और एनालिसिस दिखा रहा हूं, ध्यान से देखना। यूएसडी कैड, यूएसडी कैड देखो ध्यान से। यूएसडी कैड को अगर मैं फोर आवर टाइम फ्रेम पे देखता हूं तो क्या दिख रहा है, बड़े टाइम फ्रेम पे देखते हैं तो क्या दिख रहा है। मैंने मार्केट कब खोला है, ये थर्टींथ अगस्त है, ट्वेल्थ है, थर्टींथ है, सिक्सटींथ है, ठीक है। मार्केट यहां तक आया हुआ था, अपन यहां पे आ जाते हैं, थर्टींथ है, ये सिक्सटींथ है, ये थर्टींथ है। हाँ। देखो मार्केट ये मूवमेंट दिया अपन को, इसने अपन को ऐसा मूवमेंट दिया हुआ है, ठीक है। ये बड़े टाइम फ्रेम पे ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, दिख रहा है आप लोग को, ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा था। तो और ओवरऑल क्या देख के समझ में आ रहा है, और क्या समझ में आ रहा है आप लोगों को कि यार हेड एंड शोल्डर भी बना सकता है, दोनों बना सकता है, तो बाय सेल दोनों मिल सकता है इसमें। अगर हम एक ये हेड एंड शोल्डर को अगर हम मानते हैं कि इस हेड एंड शोल्डर का अगर ये शोल्डर ब्रेक करता है तो शॉर्ट ट्रेड ले सकते हैं, है ना। और अगर ये, और अगर ये इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग नहीं दे रहा है, अगर ये इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो बाय कर सकते हैं, है ना, राइट। सेम एनालिसिस मैंने यूट्यूब पे बोला था, ठीक है। अब वन आवर टाइम फ्रेम पे आ जाते हैं, ठीक है, वन आवर टाइम फ्रेम पे आ गए, एक बार प्ले करते हैं, अभी वन आवर टाइम फ्रेम पे आते हैं तो देखो इसमें एंट्री कब एक्टिवेट हो गई, देखो क्या इसमें एंट्री एक्टिवेट हो गई, हो गई है, ऑलरेडी हो गई है, राइट। ब्रेकआउट भी हो चुका है और ब्रेकआउट का रीटेस्ट भी हो चुका है, रीटेस्ट भी हो चुका है। तो इसमें मिनिमम टारगेट अपन ये वाला अचीव कर सकते हैं, मिनिमम टारगेट की बात कर रहा हूं, राइट। देखो इट ब्रेक द टारगेट, तो उसने आराम से अपना टारगेट ब्रेक किया और अभी भी वो अपने टारगेट लेवल्स के इतना ऊपर मूव कर रहा है, ठीक। तो क्या सिंपल एनालिसिस था, right, it worked like that. अब इसकी बात करते हैं यूएसडी जेपीवाई की। यूएसडी जेपीवाई पे मैंने, यूएसडी जेपीवाई पे मैंने बाय, मैं, आप market analysis देखना, मैंने उसमें बोला था कि भाई बाय के लिए ही देखेंगे। क्यों बाय के लिए देखेंगे, क्यों बाय के लिए देखेंगे, क्योंकि क्यों, क्योंकि मैं हमेशा ना, नो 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 नो, वो तो अभी देखा मैं।
देखो अब कौन बताएगा क्यों मैं बाय के लिए देखना चाहता था, क्योंकि क्या मार्केट जब चार घंटे के टाइम फ्रेम में लगातार इतना गिर चुका है तो do you think I would like to take a sell trade? क्योंकि मार्केट कैसा मूव करता है, मैंने बोला जिगजैग। अभी चार घंटे के टाइम फ्रेम पे जब ये ऊपर आएगा तो मैं इसको क्या बोलूँगा, रिट्रेसमेंट, रिट्रेसमेंट या पुल बैक है। लेकिन चार घंटे का पुल बैक क्या वन आवर टाइम फ्रेम वाले के लिए पूरा का पूरा ट्रेंड हो सकता है? सोच के देखो। I hope you are learning, you can apply this learning in stockmarket as well. High level price action की बात हो रही है। चार घंटे के टाइम फ्रेम का पुल बैक भी एक घंटे के टाइम फ्रेम के लिए पूरा ट्रेंड हो सकता है भाई, पंद्रह मिनट वाले के लिए पूरा ट्रेंड हो सकता है। It could be a full trend for a one hour trader और फिफ्टीन मिनट ट्रेडर, जिसको एक दिन में इंट्राडे में ट्रेड काटना है उसके लिए हो सकता है। तो इसीलिए मैंने इसमें एंट्री नहीं ली। मैंने इसमें एंट्री ली आज। आज किसमें क्या एंट्री ली? ये लेवल दिख रहा है आपको, मार्केट स्ट्रक्चर आ गया भाई, वन आवर टाइम फ्रेम पे आ गया भाई, ब्रेक कर दिया है, ले लिया एंट्री। होगा तो होगा स्टॉप लॉस, नहीं होगा तो नहीं होगा, कोई बात नहीं, लॉस होगा तो होगा, बट प्रॉफिट भी तो, प्रॉफिट भी उतना पोटेंशियल है, प्रॉफिट पोटेंशियल भी है इसमें इतना, बिल्कुल इसमें प्रॉफिट पोटेंशियल भी उतना है। यूरो सीएडी में मैंने ट्रेड ही नहीं लिया, आ गया भाई तू नीचे, अरे वाह, इसको मैं छोड़ दिया था, अब ये रिटेस्ट ले लिया। इस, इस, इसमें क्या हुआ था, इस, इस वाले स्टॉक में क्या हुआ है, ये बहुत बढ़िया यार, ये मिस हो गया मेरे से, मैं जल, क्योंकि मेरे को क्लास लेनी थी, मैंने छोड़ दिया, चलो छोड़ो। ये देखो इसमें क्या हुआ था, इसमें मार्केट ना यहाँ पे आके रुक गया था, तेरह अगस्त है ना, देखो यहाँ पे आके रुक गया था। क्या, क्या प्लान कर सकते हो आप यहाँ पे, क्या प्लान कर सकते हो ज्यादा से ज्यादा कि इस लेवल से क्या करोगे आप, इसको हटाओ, इसको क्या प्लान कर सकते हो, यही प्लान कर सकते हो, राइट, है ना। तो इसमें क्या हुआ, क्या इसमें कुछ हुआ ऐसा, इसने मेरे प्लान से अकॉर्डिंग क्या किया, इसने मेरे प्लान के अगेंस्ट चला गया, तो मेरे को, तो मेरे को ध्यान देना चाहिए इस पे। अब वो बात नहीं रही भाई, अगर आप आज भी वो ब्रेकआउट ट्रेडर बन रहे हो कि सर लेवल बनाएँगे, लेवल ऊपर टूटा तो खरीद लेंगे, नीचे टूटा तो बेच देंगे, नहीं, आपको और बेटर प्राइस एक्शन एडवांस रखना है, आपको मार्केट स्ट्रक्चर नहीं भूलना है कि इसके बाद इसकी प्रोबेबिलिटी ज्यादा हाई है तो इसको मैं छोड़ सकता हूं, इसको ले सकता हूं, राइट। डू यू अंडरस्टैंड मैं क्या बोलना चाहता हूं? इसलिए मैंने इस पे ट्रेड नहीं किया, ठीक है, इसलिए इस पे मैंने ट्रेड नहीं किया। अब इसने क्या किया है, अब इसने क्या किया है, अब इसने एक यहाँ कहीं पे सपोर्ट ले लिया है ब्रेकआउट करके, अब इसने एक सपोर्ट ले लिया, एक पुल बैक ले लिया है। अब इसमें अगर यूरो कैनेडियन ना, यूरो, यू, यूरो और Canadian dollar, euro Canadian dollar में कौन स्ट्रांग है अभी, कैनेडियन डॉलर स्ट्रांग है इस वक्त, देखो इसलिए फॉल आ गया, इसलिए फॉल आ गया। तो ये ऐसे बता रहा है। तो अब माइट भी अपन को देखना पड़ेगा यहाँ पे क्या प्राइस एक्शन होता है। तो ये भी दिखा दिया मैंने market analysis का। लास्ट देखते हैं जीबीपी यूएसडी, वेरी इंटरेस्टिंग। आई मैंने इसमें, इसमें मैंने इस अकेले में मैंने मतलब 2700, 2800 कल भी इसमें बुक किया था। इसमें मैंने अकेले बहुत ज्यादा पैसे बनाए। कैसे? 4 आवर टाइम फ्रेम देखते हैं। What does 4 hour time frame suggest to you over here? भाई एक, एक ट्रेंड लाइन पे ऐसे आ रहा है और ये रहा मेरा 13 अगस्त। रिप्ले मोड पे ले आता हूं, 13 अगस्त कहाँ है? देखो क्या देखूंगा यार, बताओ क्या मैं कौन सी अपॉर्चुनिटी देखूंगा यहाँ पे, बोलो। <laughs> आप, आप बताओ, what should I follow the trend और नॉट? आई शुड, बस और क्या। अब अगला टाइम फ्रेम 1 आवर पे आएंगे हम लोग, अगला टाइम फ्रेम 1 आवर है हमारा। अब मेरे को क्या चाहिए, what exactly am I looking for, क्या देख रहा हूं मैं? एक, एक सेल, एक what exactly I am looking for, एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी देख रहा हूं। मिली क्या मेरे को अब तक? अब, अब मिल गई, अब मिल गई, अभी भी मिल गई, अब, अब गारंटीड मिल गई। हम्म, अब तो गारंटीड मिल गई। तो उसके लिए मैं 15 मिनट टाइम फ्रेम पे आऊंगा, राइट? तो यहां कहीं पे देखो, this is a pure price action based entry जहां पे मैंने ट्रेड लिया, ठीक है। अब 1 आवर पे आता हूं। अब आपको बस इतना पूछता हूं, आप लोग ही बता दो इसमें मेरे को टारगेट क्या प्लान करना चाहिए। What are the target levels that I can plan as a safe trader? As a safe trader भी जाऊंगा तो क्या ये प्लान करना चाहिए, ये वाला लो, ये, ये करना चाहिए, या फिर मैक्स ट्राई करना चाहिए, ये, ये दो टारगेट होने चाहिए। देखो मेरा स्टॉप लॉस मैं कंजूसी करता हूं, इस पे भी मैंने थोड़ा ऊपर लगा के रखा था, इससे भी ऊपर लगा के रखना चाहिए आपको अपना स्टॉप लॉस, अपने स्विंग हाई से थोड़े से पिप्स आपको। देखो ये कितने पिप्स है, ये कितने पिप्स है, ध्यान से देखना, 387, ध्यान से देखते हैं ना ये पिप्स कितने, ये देख लो एक बार, ये देख लो, बहुत जरूरी है। 3874, 3875, 3876, 3877, 3878, ओनली 4 पिप, ओनली 4 पिप ऊपर रखोगे तो स्टॉप लॉस हिट नहीं होगा इसमें। एंड यू सी इतना बड़ा मूवमेंट आया, उसके बाद मेरा एसएल हिट नहीं हुआ क्योंकि मैं एसएल में कंजूसी नहीं करता। एंड देते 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 ही आपको इतना बढ़िया ट्रेड दे चुका है। और अब ये वॉर गिर रहा है, इतना ज्यादा गिर चुका है, दिख रहा है आप लोगों को। तो ये, ये ऐसा क्यों हुआ? क्या हमको फ्यूचर मालूम था? क्या हम लोगों को फ्यूचर मालूम था?
हमको क्या मालूम था कि अगर, अगर ये यहां पे मुंह पे है तो मैं सेल ट्राई करूंगा, प्राइस एक्शन मालूम था, right? This is it already आपको। तो आपको क्या समझ में आया? तो आपको क्या समझ में आया इससे कि प्राइस एक्शन ले करके, अच्छा अब एक बात बताओ, मेरे वॉच लिस्ट में इतने सारे forex के पेयर्स हैं, दिख रहा है आपको कितने सारे forex पेयर्स हैं, कितने सारे forex पेयर्स हैं, कितने सारे forex पेयर्स हैं, so many forex pairs are there. हम्म, लेकिन मैंने इतने क्यों सिलेक्ट किए? क्योंकि इनमें मेरे मतलब no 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 volume no liquidity, no volume no liquidity, no nothing. ये सारों में वॉल्यूम है, सारों में लिक्विडिटी है, no correlation, only 4 hour time frame 1 hour के साथ मैच कर रहा था, इसलिए उसमें कोई सेटअप मिल रहा था, स्ट्रक्चर मिल रहा था। जैसे 4 आवर में एक ये ऊपर की तरफ था तो 1 आवर में उम्मीद था कि ये मिलेगा मेरे को, जिसमें बेस्ट सेटअप्स थे, जिसमें बेस्ट अपॉर्चुनिटीज थी। अब इसके बाद किसी और पेयर में बहुत बड़ा मूव आ जाए तो मुझे ध्यान देना चाहिए क्या? जो ध्यान नहीं देना चाहिए, right? I should not take like that, right? So that is I. So guys just now amazing forex class done, जहां पे मैं आपको बताया trade multiple time frame analysis wonderful, always go with multiple time frame, 4 घंटा, अच्छा 4 आवर टाइम फ्रेम, ठीक है।
आई होप वीडियो देख के बहुत मजा आया होगा, इमेंस नॉलेज मिला होगा, सीखने मिला होगा, नोट्स बनाए होंगे आपने। तो अब भाई ये एफर्ट पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और सबसे इंपॉर्टेंट है सब्सक्राइब कर लो ये चैनल, क्योंकि अब मैं वीडियो डालने वाला हूँ how to trade in crude oil, how to trade in options, how to trade Dow Jones, सीखना चाहते हो how to trade in forex pairs, how to trade in gold, ये सारे वीडियोस मैं आपके लिए बनाने वाला हूँ और बहुत सारे वीडियोस बना रहा हूँ that will you know satisfy your soul, that will make you feel good. एक पूरी सीरीज है शेयर द गियर नाम की, वो भी आपके लिए बहुत सारी आने वाली है। तो अगर आपको ये सारी चीजें पसंद आ रही है तो मेक श्योर ये सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी दबा दें। अच्छा, आपने देखा एक बंदा, एक बंदा नहीं, बहुत सारे लोगों ने forex फंडिंग चैलेंज में कितने सारे डॉलर जीते। तो अगर आप भी चाहते हो इस तरीके के ऑफर्स को जीतना या बहुत सारी सर्विसेज का फायदा उठाना, तो मेक श्योर आपका जो एक्सनेस अकाउंट है वो मेरे अकाउंट के थ्रू लिंक होना चाहिए, तो उसके लिंक आपको मिल जाएगी, अकाउंट ओपन कर लें एंड डेफिनेटली आपको मिलते हैं और किसी वीडियो में। चलो भाई, thank you so much, bye bye.